नमस्कार मंडळी, कसे आहात सर्व? I hope सर्व मजेत असणार. आणि त्यासोबत माझा नेहमीचा आपुलकीचा प्रश्न तो म्हणजे अभ्यास करताय ना बच्चा लोग, पढ़ाई कर रहे हो नहीं? तो मैं मयूर निंबेकर आपका बायोलॉजी टीचर स्वागत करता हूं इंडिया के मोस्ट अमेजिंग प्लेटफॉर्म यानी कि फिजिक्स वाला पर, और उसी के साथ तहे दिल से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने प्यारे से बैच जिसका नाम है Abhiyaan Maharashtra 2.0। तो बच्चा लोग, जो हमने लिविंग वर्ल्ड से जो चैप्टर स्टार्ट किया था, ये जो सीरीज चल रही थी हमारी लिविंग वर्ल्ड से जो चैप्टर स्टार्ट किया था, आज उस botany का यानी कि हमारे बायोलॉजी के अंदर जो botany चैप्टर जो मैं पढ़ा रहा हूं उसका दी एंड होने वाला है with the chapter name respiration and the energy transfer. ठीक है, तो किस तरह से यहां पर respiration होता है, किस तरह से यहां पर एनर्जी बनती है, जिस एनर्जी के साथ आप यहां पर हर रोज पढ़ाई कर रहे हो उसी एनर्जी को मेंटेन रखो और ज्यादा बढ़ाओ और ज्यादा पढ़ाई करो। और हां, इस लेक्चर को पूरा देखना, पूरा कॉन्सेप्ट यहां पर समझ में आ जाएगा। ठीक है, शॉर्ट में लेंगे लेकिन बहुत टू दी पॉइंट लेंगे, लेकिन बढ़िया से समझाएंगे। ठीक है, चला तर मग लवकरात लवकर जे आहे या चॅप्टरला स्टार्ट करूयात आपण। ठीक है, चलो the very first, the very first, the very first topics to be covered, क्या क्या आज हम कवर करने वाले हैं इस चैप्टर में। ठीक है, सबसे पहले आपको तो, आपने तो अगर स्टेट बोर्ड के आप अगर स्टूडेंट हो तो respiration क्या है के बारे में तो आपने पढ़ा ही होगा, एरोबिक एनारोबिक किस तरह से होता है, क्या होता है, वही चीज यहां पर इन डिटेल में चलेंगे। ठीक है, तर सर्वात आधी बघणार आहोत आपण anaerobic respiration काय असतं, त्यानंतर आपण बघणार आहोत glycolysis, त्यानंतर aerobic respiration, त्यानंतर kreb cycle. ओके, हे सर्व स्टेप्स आहेत, तुम्ही जर दहावीमध्ये शिकलेलं असणार तर. अँड then उसके बाद सीखेंगे हम electron transport chain reactor. ठीक है ना, electron transport chain reaction यानी कि ईटीसी रिएक्शन जिसको हम कहते हैं, और उसको ये बात ये बताएंगे कि स्टेप वाइज ऑक्सीडेशन की यूटिलिटी किस तरह से होती है और respiratory quotient यानी कि आर, आर क्यू क्या होता है। I Q तो आपको पता है, I Q तो आपका भी अच्छा है, लेकिन आर क्यू क्या होता है, आर क्यू भी आज हम यहां पर पढ़ देंगे। ठीक है, चलिए तो तुरंत में स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते भैया respiration. ठीक है, सबसे पहले क्या समझेंगे, respiration. अब respiration माने हम जल्दी से बोलते हैं कभी भी कि एक काम कर ले, जो, जोर जोर से respiration कर रही, इसका respiration रुक गया होगा, respiration हो गया। हम respiration को किसके साथ कोरिलेट करते हैं? हम respiration को कोरिलेट करते हैं हमारा इंटेक एंड एक्सहेल, है ना, inhale and exhale of gases को हम क्या कहते हैं, respiration कहते हैं। लेकिन वो respiration का एक पार्ट है जिसको हम कहते हैं ब्रीदिंग। समझ में आ रहा है? आप ऑक्सीजन अंदर ले रहे हो, आप ऑक्सीजन सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड आप बाहर छोड़ रहे हो, तो आप इनहेल एंड एक्सहेल जो कर रहे हैं इसको मैं कहता हूं ब्रीदिंग। तो ये respiration क्या माच रहा है फिर? Respiration ये वो टर्म है जो सेल के अंदर चलती है, सेल के अंदर चलने वाली प्रोसेस यानी कि क्या हो गई, ये बायोकेमिकल प्रोसेस हो गई, है ना। इसके अंदर बहुत सारे रिएक्शन चलेंगे, अफरा तफर होगी किसके बीच में होगी, वो हमारे इलेक्ट्रॉन के बीच में। तो जब अफरा तफर होगी इलेक्ट्रॉन के बीच में, बहुत सारी चीजें टूटेगी, बहुत सारी चीजें बनेगी, और यहां पर ही हम देखते हैं कि Respiration यहां पर पूरी प्रोसेस रन हो जाती है, ठीक है। अब Respiration की आप अगर देखोगे तो Respiration होता कहां पर है, वो होता है कहां पर, हमारे सेल के अंदर। तो सबसे पहले Respiration समझ लेते हैं, एक थोड़ा सा कुछ तो भी लाइन दिया गया है। Respiration is a catabolic process. Catabolic मतलब क्या होता है कि समझ लो मेरे पास ए है, ठीक है, तो इससे टूटकर बी और सी बन गए, ठीक है। तो यहां पर दो चीजें, मतलब कैटाबोलिक मतलब टूटना, कोई तो भी एक चीज आई मेरे पास और उसको तोड़कर मैंने कुछ तो भी अलग चीजें यहां पर बना दी, तो उसको मैं कहता हूं कैटाबोलिक। तो ठीक है, तो यहां पर कौन तोड़ा जाता है, सबका प्यारा सबका दुलारा, है ना, तुमच्या माझ्या आडवी आवडीचा सर्व, तो म्हणजे कुठला आपला ग्लुकोज, बरोबर आहे। ग्लुकोजला तोडला जातो, नो डाऊट अदर पण त्याच्यामध्ये सबस्टन्स तोडले जातात, पण glucose is the most favourite, ठीक आहे। ग्लुकोजला तोडला जातो, फॅटी ऍसिडला तोडला जातो, अमायनो ऍसिडला तोडला जातो, भरपूर साऱ्या गोष्टी तोडल्या जातात, राईट। चला बघूया। Respiration is a catabolic process wherein complex organic substance, तो यहां पर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस के मतलब क्या बोल रहा है यहां पर देखो, oxidize to simple component to generate a biological energy. तो देखो यहां पर जो है किसके बारे में बात हो रही है, ग्लूकोज के बारे में बात हो रही है। जनरली, जनरली प्रोटीन के बारे में भी होती है, फैट के बारे में भी होती है, तो ये कॉम्प्लेक्स मटेरियल के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या होता है बेटा कि मेरे पास समझ लो यहां पर ये ग्लूकोज का मॉलिक्यूल आ गया, ठीक है। अब इस ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को तोड़कर, इस ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को तोड़कर क्या बनाया जाएगा, यहां से जो है हमारे पास सबसे पहले एक चीज बनेगी, वो होती है एटीपी, जिसके लिए हम मरमरा रहे हैं भैया यहां पर, ठीक है। समझ में आ रहा है कि मेरे पास एक क्या है बेटा, यहां पर ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है, इस ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को मैं तोड़कर, मेरा प्राइमरी एम क्या है कि ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को तोड़कर जब मैं अभी बात कर रहा हूं तो बात करने के लिए मसल की मूवमेंट हो रही है, और मसल के मूवमेंट के लिए हमारे सेल्स के लिए क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए। तो वो एनर्जी यानी कि एटीपी के फॉर्म में हमें एनर्जी मिलती है। तो उस एनर्जी को बनाने के लिए मैं क्या करूंगा, ग्लूकोज को तोड़ूंगा। अब जब मैं इसको तोड़ता रहता हूं तो उसके साथ मुझे कुछ एडिशनल चीजें भी मिल जाती है, जैसे कि मुझे यहां पर CO2 मिल जाता है, है ना। हम ऑक्सीजन तो अंदर लेते हैं लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं बॉडी के बाहर। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड जा कहां से रहा, इसी प्रोसेस से बन रहा है जो कि हमारा CO2, और वही हम जो CO2 वो एक्सहेल कर रहे हैं, एक्सहेल मतलब बॉडी के बाहर छोड़ रहे हैं। एंड then उसके बाद हमें उसी के साथ मिल जाता है हम सबका प्यारा दुलारा हमारा H2O भी निकल जाता है। H2O भी बनता है भैया, बीच बीच में H2O भी बनता है। हाँ, पानी पीने की जरूरत नहीं, पानी खुद ब खुद अपने पास बन जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब ये तो हो गया Respiration। अब Respiration के अंदर दो टाइप होते बेटा, हमारे Respiration के अंदर भी दो टाइप होते। दो टाइप कैसे, the very first is the anaerobic.
है ना, anaerobic respiration. समझ में आ रहा है? The very first is the anaerobic respiration, then the second one is the aerobic respiration, aerobic respiration, respiration. Okay, समझ में आ रहा है? तो ये एरोबिक और anaerobic respiration किसके बेसिस पर इसको कैटेगराइज किया गया? ऑन द बेसिस ऑफ कि अगर मैं ग्लूकोज को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में तोड़ता हूं, अगर मैं इस ग्लूकोज को, अगर मैं इस ग्लूकोज को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में तोड़ूंगा, in the presence of oxygen, तो मैं इसको कहूंगा aerobic respiration. अगर ऑक्सीजन नहीं देता हूं फिर भी यह ग्लूकोज टूटकर हमारे पास एटीपी, CO2 और H2O बन जाता है, तब इसको मैं कहूंगा anaerobic respiration, यानी कि in the absence of oxygen. समझ में आ रहा है? इतनी बात समझ में आ गई? तो मेरे पास दो टाइप है, one is the anaerobic and the second one is the aerobic. Anaerobic respiration is the process in which the glucose molecule get break down in the absence of oxygen, whereas in aerobic respiration the glucose or the other, uh, complex molecule break down to form energy in the presence of oxygen. समझ में आ गया? तो चलिए मैं एनर्जी, एनर्जी की बात कर रहा हूं, तो ये एनर्जी होता क्या है एग्जैक्टली, ये एटीपी होता क्या है बेटा? तो एटीपी अगर आप देखोगे तो एटीपी स्टैंड किसके लिए करता है? एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। इसका मतलब क्या हो गया कि मेरे पास एक एडेनिन मॉलिक्यूल है, आपको तो पता होगा, ठीक है ना। तो वहां पर जो होते हैं उसके पास तीन फॉस्फेट के मॉलिक्यूल होते हैं, समझ में आ रहा? वहां पर क्या होते हैं? तीन फॉस्फेट के मॉलिक्यूल होते हैं। तो एडेनोसाइन न्यूक्लियोटाइड, और हमारे पास क्या है यहां पर तीन फॉस्फेट के मॉलिक्यूल, और ये तीन फॉस्फेट के मॉलिक्यूल के अंदर ही उनकी क्या होती है, एनर्जी छुपी होती है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले आपने यहां पर समझ लिया कि ATP stand for adenosine triphosphate, right. अब देखो यहां पर एटीपी, एटीपी का जो सिंथेसिस है वो अलग-अलग प्रोसेस से हो सकता है। जसं आपण photosynthesis मध्ये बघितलं होतं की जेव्हा इलेक्ट्रॉन पी एस टू कडून पी एस वन कडे जातो, बरोबर आहे, बरोबर आहे, इलेक्ट्रॉन पी एस टू कडून पी एस वन कडे जातो तेव्हा तुम्ही काहीतरी बघितलं असणार, तिथे इलेक्ट्रॉन कॅरियर होते आणि त्या इलेक्ट्रॉन कॅरियर मध्ये काय झालं होतं की त्याच्या थ्रू आपल्याला एटीपी बनताना दिसली होती, बरोबर आहे. ही तर झाली नॉन सायक्लिक फोटोफॉस्फोरायलेशन. आणि त्याच प्रकारे जर तुम्ही जर बघायला गेला तर सायक्लिक फोटोफॉस्फोरायलेशन म्हणजे काय की आपल्या पी एस वन कडून जो इलेक्ट्रॉन निघाला तो परत पी एस वनच्याच रिॲक्शन सेंटरकडे परत येतो, तर त्या ड्युरिंग पण काय होतं, एटीपी सिंथेसिस होतं. आठवत नसेल तर एकदा परत जाऊन बुकमध्ये बघा, तुम्हाला तिथे दिसेल, राईट. सो तुम्ही जर बघायला गेलं तर तुम्हाला काय समजताय की पी एस वन पासून पी एस टू कडे जेव्हा इलेक्ट्रॉन जातो, आणि त्याच प्रकारे हा तर झाला नॉन सायक्लिक, आणि त्याच प्रकारे सायक्लिक म्हणजे P S two, P S one कडून इलेक्ट्रॉन जो आहे रिॲक्शन सेंटर, त्याच रिॲक्शन सेंटरच्या रिॲक्शन, अ, सॉरी पी एस वनच्याच रिॲक्शन सेंटरकडे परत येतो आपला इलेक्ट्रॉन, तेव्हा पण काय होतो, एटीपी सिंथेसिस होता है। तो आपने देखा होगा कि वो कहां पर चल रहा था, वो वहां पर लाइट के प्रेजेंस में वो सारी चीजें, चीजें चल रही थी, है ना, थिलाकॉइड मेम्ब्रेन में वो सारी चीजें चल रही थी, इसलिए उसको कहा जाता है फोटोफॉस्फोराइलेशन। और ये कहां पर होता है बेटा, ये हमें प्लांट के अंदर देखने को मिलता है, प्लांट के अंदर। ये कब होता है, यहां पर ये कहां होता है, electron, electron transfer, transfer between, between, uh, uh, transfer in cyclic, अरे रे रे एक minute, in cyclic and non cyclic, non cyclic photophosphorylation, photophosphorylation, ठीक है, नॉन साइक्लिक और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन के ड्यूरिंग में जो है क्या बनता है, हमारा एटीपी बन जाता है, ठीक है। अब ये तो हो गया हमारे प्लांट के अंदर देखने को मिल रहा है। अब वहीं पर substrate level phosphorylation, substrate level phosphorylation मतलब क्या, आप अगर देखोगे, आप देखो मैं क्या कर देता हूं कि समझ लो मेरे पास अगर एडीपी है, है ना, एडीपी एडेनोसिन डाइफॉस्फेट, एडेनोसिन डाइफॉस्फेट। अब इसके साथ क्या कर देता हूं, इसके साथ मैं इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जोड़ देता हूं, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जोड़ देता हूं। सो अल्टीमेटली मुझे क्या मिलेगा, इन दोनों का मिलन होकर मुझे क्या मिलेगा, एटीपी, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ये दो फॉस्फेट ऑलरेडी है, ये एक तीसरा फॉस्फेट जुड़ गया तो एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो ये डायरेक्टली जब, जब डायरेक्टली हमारा एटीपी यहां पर बन जाता है, ठीक है, तो इसको मैं कहता हूं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन। और सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन मुझे जो है यहां पर glycolysis के अंदर देखने को मिलता है, सही बात है, मुझे glycolysis के अंदर देखने को मिलता है। अब उसके बाद चलो, अब उसके बाद आप अगर देखोगे तो ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन। अब ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन मुझे यहां पर कहां पर देखने को मिलता है, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन, है ना, मतलब अ, यहां पर क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का कुछ ना कुछ तो भी मूवमेंट हो रहा है, प्रोटॉन का कुछ तो भी मूवमेंट हो रहा है, और जो ये जो है मुझे ETC electron transfer chain reaction के ऊपर देखने को मिल रहा है। और ये दो चीजें आज हमें इस क्लास में पढ़ना है, समझ में आ रहा है। तो ये हो गई हमारी एनर्जी, द ताकत, द यहां पर जो है यहां पर पढ़ेंगे, ठीक है, राइट। अब सबसे पहले आता है बेटा यहां पर anaerobic respiration. बघा anaerobic respiration म्हणजे काय बोललो होतो की आपला कुठला तरी सबस्टन्स असणार, फॉर एक्झाम्पल ग्लुकोज असणार, त्या सबस्ट्रेटला मी तोडतोय, एटीपी बनताय, सीओ टू बनताय, पण त्याच्यामध्ये जर तुम्ही बघायला गेला तर तुम्हाला कुठल्याच प्रकारचा ऑक्सिजन यूज होताना दिसत नाहीये. And that is called as a anaerobic respiration. ठीक है, anaerobic respiration, सब लोग ध्यान देना. anaerobic respiration, एन मतलब क्या हो गया, ए मतलब क्या हो गया, ए का मतलब एब्सेंस ऑफ एरोबिक, एरोबिक मतलब इसके अगेंस्ट, ठीक है, एरोबिक में ऑक्सीजन यूज होता है तो एनारोबिक में क्या होगा, ऑक्सीजन यूज नहीं यूज होगा। Anaerobic respiration is the cellular respiration that does not involve the atmospheric oxygen, ठीक है, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं हो रहा है, राइट। आता त्याला जो है it is also called as a fermentation, right. क्यों इसको fermentation कहा जाता है? क्योंकि आप अगर देखोगे तो anaerobic respiration के अंदर दो स्टेप आते हैं, ठीक है। जैसे हमारा aerobic respiration तीन स्टेप में कंप्लीट होता है, one is the glycolysis, second one is the Krebs cycle and then is the ETC, यानी कि electron transport chain reaction, right. ये हमारी यहां पर क्या होती है बेटा, तीन प्रोसेस में जो तीन स्टेप में हमारा ग्लूकोज मॉलिक्यूल पूरी तरीके से टूटता है। लेकिन anaerobic respiration के अंदर ग्लूकोज मॉलिक्यूल जो है टूट कर यहां पर <clears throat> क्या हो जाता है, यहां पर बस दो ही स्टेप में टूटता है। The very first is the glycolysis, glycolysis, okay, the very first is the glycolysis and the second one is the fermentation. The second one is the fermentation, right. अब ये fermentation भी भैया दो टाइप का हो सकता है। ये fermentation जो है ये दो टाइप का हो सकता है। कैसे दो टाइप का हो सकता है? अगर समझ लो मेरे पास, अगर समझ लो मेरे पास glycolysis, आपको पता होगा glycolysis का ओवरव्यू दे देता हूं कि समझ लो मेरे पास यहां पर, कि समझ लो मेरे पास जो है बेटा यहां पर क्या है, मेरे पास जो है यहां पर ग्लूकोज है, ठीक है, ग्लूकोज है। तो ग्लूकोज को तोड़कर मेरे पास दो पाइरुवेट बन जाते हैं, पाइरुवेट है ना, उसके साथ मुझे दो NADH2 मिलते हैं, NADH2 के मॉलिक्यूल में, उसके साथ मुझे दो हाइड्रोजन, सॉरी वाटर के मॉलिक्यूल बनते हैं, और उसी के साथ मुझे जो है यहां पर दो एटीपी के भी मॉलिक्यूल मिलते हैं। किन? इन glycolysis स्टेप। तो यहां पर जो glycolysis के अंदर जो ये पाइरुवेट तैयार हो रहा है, इस पाइरुवेट को ही फर्दर आगे भेजा जाता है। उसको भी देखो, ये पाइरुवेट हमारा ग्लूकोज का कंप्लीट तोड़ना नहीं हुआ, इस पाइरुवेट को और तोड़ना पड़ेगा, इतने लेवल पर तोड़ना पड़ेगा कि मुझे जो है वहां से एनर्जी मिलती जाइए, ठीक है। अब यहां पर ये पाइरुवेट को जो है क्या किया जाता है, इस पाइरुवेट को इस सेकंड स्टेप में भेजा जाता है, that is called as a fermentation. आता या fermentation मध्ये काय होतं, fermentation मध्ये अगर समझ लो इस पाइरुवेट से, मेरे लाडले ध्यान दे ध्यान दे ध्यान दे, अगर समझ ले कि इस पाइरुवेट से लैक्टिक एसिड बन रहा है, लैक्टिक एसिड समझ में आ रहा है, इस पाइरुवेट से लैक्टिक एसिड बन रहा है, तो इसको मैं कहूंगा लैक्टिक एसिड fermentation. ये कैसे होता है हम डिस्कस करेंगे, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। Lactic acid fermentation, whereas अगर समझ लो यहीं पर पाइरुवेट से अगर मैं अल्कोहल बना देता हूं, अगर वहीं पर मैं अल्कोहल बना देता हूं, so it is called as a alcoholic holic fermentation.
समजताय? Alcoholic fermentation, right. सो जर लॅक्टिक ऍसिड बनत असेल तर लॅक्टिक ऍसिड fermentation आणि अल्कोहोल जर बनत असेल, अल्कोहोल म्हणजे काय, इथेनॉल, तर याला म्हणतो आपण अल्कोहोलिक fermentation. ठीक आहे, तर चला आपण एक एक स्टेपला इन डिटेल मध्ये बघूया. The very first step is the glycolysis. See, glycolysis जिसको मैंने यहां पर इस तरह से रिप्रेजेंट किया कि ग्लूकोज टूटकर सीधा दो पायरुवेट बन जाता है, दो NADH2 बनता है, दो वाटर बन जाता है और दो एटीपी बन जाता है. ये प्रोसेस इतनी इजी नहीं है मेरे प्यारे, ये प्रोसेस इतनी इजी नहीं है कि सीधा ग्लूकोज टूटकर यहां पर पायरुविक एसिड यानी कि पायरुवेट बन जाए, इतनी इजी नहीं है. ये जो है पूरी की पूरी 10 स्टेप यहां पर फॉलो होते हैं और ये दसों के दसों स्टेप तुझे याद रखने हैं, इतनी बात ध्यान में रख. ठीक है, इजी है, बहुत ज्यादा इजी है. अगर कॉन्सेप्ट तेरा क्लियर हो जाएगा तो चीजों को एनालाइज कर पाएगा तो आराम से चीजें तेरे लिए सॉल्व हो जाएगी. ध्यान दे, ध्यान दे, ध्यान दे. The very first is the glycolysis. देखो, glycolysis involve the breakdown of the glucose molecule into two pyruvic acid molecule. तो मेरे पास एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल होगा जिसके अंदर 6 कार्बन है और वो ब्रेकडाउन होकर सीधा मेरा पायरुविक एसिड बन जाएगा जिसके अंदर बस 3 ही कार्बन मुझे देखने को मिलेंगे. ठीक है, ओके, चलो. This is a common step in the aerobic as well as anaerobic respiration. ठीक है, तो glycolysis जो होता है वो aerobic respiration भी, अ, respiration के अंदर भी होता है और वो anaerobic respiration के अंदर होता है, इसलिए मैं इसको एक कॉमन स्टेप कह सकता हूं. In aerobic and anaerobic respiration glycolysis is a common step, right. <coughs> Okay, चला. It occurs in the cytoplasm of the cell, तो ये इंपॉर्टेंट है. ठीक है, आपको पता है कि हमारे पास माइटोकॉन्ड्रिया होता है. इन anaerobic respiration माइटोकॉन्ड्रिया का कुछ भी यूज नहीं होता है. इन anaerobic respiration माइटोकॉन्ड्रिया का कुछ भी यूज नहीं होता है. सारी की सारी चीजें यानी कि glycolysis और fermentation, ये दोनों के दोनों भी स्टेप कहां पर होते हैं? हमारे साइटोप्लाज्म के अंदर ही होते हैं. Whereas in aerobic respiration जिसमें हम ऑक्सीजन यूज कर रहे हैं, वहां पर glycolysis हमारा कहां पर होगा? साइटोप्लाज्म के ही अंदर होगा. लेकिन उससे जो उसके बाद की जो स्टेप होगी यानी कि kreb cycle और हमारे जो यहां पर कौन सा होता है, यहां पर आ, आप अगर देखोगे कि ईटीसी, तो ये कहां पर होते हैं बेटा? ये होते हैं हमारे माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर. ओके, देखो अब आप अगर देखोगे तो यहां पर इस glycolysis को दो फेज में एज मतलब ऐसे तोड़ा तो नहीं गया है, इसको कहा जाता है कि पहले 1 से लेकर आप अगर देखोगे तो फिफ्थ स्टेप तक, 1 से लेकर फिफ्थ स्टेप तक देखोगे तो यहां पर कुछ ना कुछ तो भी चीजें बन रही है, है ना, यहां पर कुछ ना कुछ तो भी चीजें बन रही है जिसका इस्तेमाल आगे वाले स्टेप में होने वाला है, है ना. तो कुछ ना कुछ तो भी चीजें बन रही है, इसलिए मैं इसको क्या कहूंगा बेटा, प्रिपरेटरी फेज, राइट.
यालाच काय म्हणणार मी? प्रिपरेटरी फेज. आणि पे ऑफ फेज म्हणजे काय असतं की याच्यामधल्या ज्या गोष्टी बनल्यात आता त्याच्यापासून संधीचं सोनं करणं जे म्हणतो आपण, बरोबर, पे ऑफ. आपल्याला आता संधी भेटलेली आहे, आतापर्यंत आपण मेहनत घेतलेली आहे आणि या मेहनतीवर आता आपल्याला फळं भेटणार आहेत, बरोबर आहे. आणि हेच फळं काय आहेत आपल्याला पुढे जाऊन अजून कामात येणार आहे. सो पे ऑफ मीन्स क्या, यहां पर से जो यहां पर हमें प्रोडक्ट मिला है इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करके मैं आगे कुछ ना कुछ तो भी चीजें कर दूंगा. तो सबसे पहली स्टेप देखते हैं वो है प्रिपरेटरी फेज. देखो प्रिपरेटरी फेज में क्या हो रहा है, है ना. मैं ज्यादा कुछ लिखूंगा नहीं, कुछ नहीं, क्योंकि यहां पर ऑलरेडी डायग्राम है और डायग्राम के ऊपर ही ये टेबल याद कर लिया ना भैया तो जंग, जंग जीत लिया आपने. टेबल याद कर लो बस, ठीक है. देखो सबसे पहले मेरे पास यहां पर है ग्लूकोज. सबसे पहले मेरे पास यहां पर है ग्लूकोज. अब आप अगर देखोगे तो ग्लूकोज के पास कितने होते बेटा? छह कार्बन है. ओके चलो कोई बात नहीं, ठीक है. अब देखो the very first is the very first, इसमें क्या होता है कि ग्लूकोज को एक फॉस्फेट मॉलिक्यूल दिया जाता है, उससे क्या बनेगा? ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट. इतनी बात है, मैं क्या बोल रहा हूं कि मेरे पास ग्लूकोज है जिसके अंदर छह कार्बन है, ठीक है, एक ही मॉलिक्यूल ले रहा हूं मैं. अब उसको जो है मैं फॉस्फेट मॉलिक्यूल जोड़ रहा हूं और फॉस्फेट मॉलिक्यूल जोड़ते ही वो किस में कन्वर्ट हो गया? ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट हो गया. किसमें? ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट हो गया. अब आप अगर देखोगे कि इसको फॉस्फेट दे कौन रहा है, इसको फॉस्फेट दे कौन रहा है, इसको आपको पता है कि हमारे, आ, एटीपी के पास तीन तीन फॉस्फेट मॉलिक्यूल है. अब वो फॉस्फेट का जो मॉलिक्यूल है, एटीपी क्या करेगा, अपना फॉस्फेट मॉलिक्यूल इस ग्लूकोज को दे देगा और वो कन्वर्ट हो जाएगा एडीपी में. कशामध्ये कन्वर्ट झाला? आपला ग्लुकोज मॉलिक्यूलनी एटीपी कडनं एक फॉस्फेट घेतला आणि तो कन्वर्ट झाला ग्लुकोज सिक्स फॉस्फेट मध्ये, आणि जे एटीपी एक फॉस्फेट मॉलिक्यूल दिल्यामुळे तो कशामध्ये कन्वर्ट झाला? एडीपी मध्ये कन्वर्ट झाला. एंड ये प्रोसेस जो होती है वो टेक्स प्लेस करती है एक आयन के प्रेजेंस में, जिसको हम कहते हैं M G two plus, right, या फिर मैग्नीशियम आयन जो है, इस आयन के प्रेजेंस में ही ये सारी प्रोसेस होती है. अब देखो आपको पता है कि सेल के अंदर कोई भी रिएक्शन हो, मैक्सिमम रिएक्शन के लिए यहां पर एंजाइम्स लगते हैं. तो ये जो यहां पर रिएक्शन हो रही है कि conversion of glucose into glucose six phosphate, it takes place in the presence of enzyme hexokinase. कैसे याद रखें? आपको पता है कि ये छह कार्बन वाली रि-, क्या है हमारे पास, ग्लूकोज क्या है, छह कार्बन वाला क्या है हमारा पास, एक जो है कार्बन कंपाउंड है, राइट. अब हेक्सो मतलब क्या होता है, छह, ठीक है. तो इसके ऊपर एक फॉस्फेट का मॉलिक्यूल ऐड, ऐड हो रहा है यहां पर, तो क्या तैयार करेंगे, hexokinase. Addition of, addition of, आप अगर देखोगे फॉस्फेट उसको कहा जाता है काइनेज. आज उसको क्या कहा जाता है, काइनेज. जैसे देखो यहां पर फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट है तो फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट हो गया, तो यहां पर भी काइनेज आ गए. समझ में आ रहा? तो हेक्सोकाइनेज मतलब क्या कि ग्लूकोज का conversion in the glucose six phosphate, है ना। In the presence of the enzyme hexokinase, hexo मतलब छह कार्बन का हमारा यहां पर क्या है, ग्लूकोज, इससे काइनेस, ठीक है, मतलब ऐसे याद रखो, ठीक है, हेक्सोकाइनेस। तो हमारे पास क्या बन गया बेटा, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बन गया। लेकिन आप अगर ध्यान दोगे तो यहां पर एक एटीपी का मॉलिक्यूल खर्च हो गया है, एक एटीपी का मॉलिक्यूल यहां पर खर्च हो चुका है, राइट। अब नेक्स्ट स्टेप, आता आपल्यापाशी जो ग्लुकोज सिक्स फॉस्फेट आहे, as we know that glucose आणि फ्रुक्टोज हे एकामेकाचे काय असतात, आयसोमर असतात, राईट। सो लक्ष द्या, ग्लुकोज सिक्स फॉस्फेटला कन्वर्ट केला जातो फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट मध्ये। समझ में आ रहा है? Glucose six phosphate get convert into fructose six phosphate in the presence of enzyme phosphohexokine, phosphohexose isomerase, ठीक है। तो आइसोमरेज क्या होता है हमें पता है कि वो क्या होता है, आइसोमेरिज्म यहां पर शो करता है, राइट। सो बघा याच्यामध्ये काय बघायला भेटतंय की glucose six phosphate get convert into the fructose six phosphate in the presence of enzyme phosphohexose isomerase, phosphohexose isomerase. यहां तक समझ में आ गया। यहां पर दो स्टेप हो गई, यहां पर कोई भी ग्लूकोज का सॉरी यहां पर कोई भी फॉस्फेट का मॉलिक्यूल ऐड नहीं हुआ। अब क्या होता है बेटा कि ये जो फ्रुक्टोज है, ये जो फ्रुक्टोज है, फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट जो है, इसके ऊपर और एक फॉस्फेट का मॉलिक्यूल ऐड किया जाता है, जिससे क्या होता है, फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट तैयार हो जाएगा। अब देखो फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट मतलब एक ही फॉस्फेट का मॉलिक्यूल है। अब यहां पर एक फॉस्फेट का मॉलिक्यूल और ले लिया, कहां से, एटीपी से। और कौन सा आयन डालूंगा, Mg प्लस आयन डालूंगा। अब एटीपी ने अगर एक यहां पर फॉस्फेट दे दिया तो क्या बन गया भैया, एडीपी बन गया। सिंपल सी बात है, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं पढ़ रहे यहां पर। समझ में आ रहा है कि मैंने क्या कर दिया, एटीपी का यहां पर एक फॉस्फेट ले लिया, किसको दे दिया, फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट को दे दिया। इसके वजह से वो कन्वर्ट हो गया फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो गया। और इसके लिए भी क्या यूज होगा, अगर एटीपी ले रहा हो तो काइनेज। तो सिंपल सी बात है, देखो यहां पर फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज यहां पर यूज हो रहा है। क्या यूज हो रहा है, फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज यहां पर यूज हो रहा है। तो समझ में आ रहा है कि आप अगर देखोगे तो फर्स्ट स्टेप पर एक एटीपी यूज हुआ, थर्ड स्टेप पर दूसरा एटीपी यहां पर यूज हो गया। तो दो एटीपी के मॉलिक्यूल हम बनाने जा रहे हैं एटीपी, लेकिन यहीं पर दो एटीपी खर्च हो रहे हैं, कौन से, प्रिपरेटरी फेज में। चलो कोई बात नहीं, ठीक है। अब देखो मेरे पास जो फ्रुक्टोज सिक्स डाइफॉस्फेट बना है, जो छह कार्बन का मॉलिक्यूल है, अब यहां पर यह टूट जाता है in the presence of aldolase enzyme, in the presence of aldolase enzyme. और यहां से टूटने से तीन तीन कार्बन के दो मॉलिक्यूल मुझे यहां पर मिल जाते हैं। The very first, the very first is the glyceraldehyde three phosphate, ठीक है, the very first is the glyceraldehyde three phosphate, और वहीं पर मेरे पास दूसरा बन जाता है, वो होता है डाई, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट, ठीक है, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट। तो इसी को मैं कहता हूं, इसी को मैं कहता हूं धाप, इसी को मैं कहता हूं धाप।
Dihydroxy acetone phosphate, dihydroxy, dihydroxy acetone phosphate, dihydroxy acetone phosphate यानी कि धाप। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? आप अगर देखोगे तो ये क्या होते हैं अपने, आ, क्या कहूंगा इसको कि भाई भाई होते हैं, ठीक है, ये भाई भाई होते हैं, ठीक है। तो ये कहता है, धाप कहता है कि नहीं भैया एक काम करो, आगे की जो प्रोसेस है ना मेरे से ना हो पाएगी, तो क्यों ना आप जो है, मैं जो है आप में कन्वर्ट हो जाता हूं, यानी कि क्या, धाप get convert into glyceraldehyde three phosphate. समझ में आ रहा है? ये जो धाप होता है ये कन्वर्ट हो जाए, जो तीन कार्बन का मॉलिक्यूल होता है ये इसका ही आइसोमर होता है। किसका आइसोमर है? ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट का। तो ये जो धाप है get convert into glyceraldehyde three phosphate in the presence of enzyme triose phosphate isomerase. Isomer है ना भाई, रूप ही तो बदल रहा है, है ना, अपनी शक्ल ही तो बदल रहा है यहां पर। तो ये जो धाप होता है ये सीधा कन्वर्ट हो जाता है ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के अंदर। अब आपको क्या समझ में आ गया कि जब फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट टूटा, जब फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट टूटा in the presence of enzyme aldolase, अब टूटने के बाद ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बना और यहां पर मेरे पास धाप बना। अब ये धाप क्या करता है, धाप जो होता है सीधा कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, glyceraldehyde three phosphate in the presence of enzyme triose phosphate isomerase. समझ में आ रहा है, ट्रायोज फॉस्फेट आइसोमरेज। ओके, आता काय झालंय की हा धाप जेव्हा आता ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट मध्ये तयार झालाय, तर मला सांगा ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेटचे किती मॉलिक्यूल तयार झाले? दोन मॉलिक्यूल तयार झाले की नाही? ऑलरेडी हा एक मॉलिक्यूल प्रेझेंट होता, राईट, हा एक मॉलिक्यूल आधीपासून आहे. आता काय झालं की हा दुसरा ग्लिसराल्डिहाइड सॉरी डायहायड्रॉक्सी ॲसिटोन फॉस्फेट यानी की धाप, हा काय झालाय, हा पण कन्वर्ट झाला आपला कशामध्ये, ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट मध्ये. सो अल्टिमेटली माझ्यापाशी किती मॉलिक्यूल तयार झाले आतापाशी, ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेटचे दोन मॉलिक्यूल याच्यामध्ये तयार झालेले. किती मॉलिक्यूल तयार झाले आहेत माझ्यापाशी, दोन मॉलिक्यूल याच्यामध्ये तयार झालेले आहेत, है ना. आणि ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट मध्ये कार्बन किती आहेत, फक्त तीनच कार्बन आहेत, एवढं लक्षात ठेवा, समजत आहे? फक्त किती कार्बन आहेत, तीनच कार्बन मला याच्यामध्ये बघायला <clears throat> भेटत आहेत. ओके, सो आतापर्यंत जे तुम्ही बघितलं तुम्हाला काय दिसतं की हा जो होता आपला तयार करण्याची प्रोसेस होती, याच्यामध्ये मी फक्त आता मॉलिक्यूल तयार केलेले आहेत. पहिले किती स्टेप आहेत प्रिपरेटरी फेज मध्ये, किती स्टेप बघायला भेटतात, किती स्टेप बनव, अ, बघायला भेटतात. सर्वात पहिली गोष्ट स्टेप किती, अ, आहेत आपल्या, स्टेप कुठले कुठे आहेत, स्टेप वन टू वन टू कहां पर है भैया? सबसे पहले ग्लूकोज का ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, ये फर्स्ट स्टेप होगी. ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का फ्रुक्टोज, फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट, ये सेकंड स्टेप. फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट का फ्रुक्टोज वन सिक्स डायफॉस्फेट, ये थर्ड स्टेप. आणि फ्रुक्टोज वन सिक्स डायफॉस्फेटचा ब्रेकडाऊन होतो ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट आणि डायहायड्रॉक्सी ॲसिटोन फॉस्फेट, हे काय झाली फोर्थ. आणि त्यानंतर जेव्हा डायहायड्रॉक्सी ॲसिटोन फॉस्फेटचा कन्व्हर्जन ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट मध्ये होणार, ठीक आहे, यालाच काय म्हणतो, यालाच काय म्हणतो, हे झाले आपले फिफ्थ. सो वन टू फिफ्थ, ठीक है ना, वन टू फाइव ये क्या थी हमारी स्टेप से प्रिपरेटरी फेज के अंदर, ठीक है. अब आप अगर देखोगे तो यहां पर आयन्स कौन से यूज हो रहे हैं, ठीक है, सब लोग ध्यान देना. यहां पर आयंस कौन से यूज हो रहे हैं, आयंस, ठीक है, आयंस कौन से यूज हो रहे हैं, वो हो रहे हैं बेटा हमारा Mg प्लस, वो क्या हो रहा है हमारा Mg प्लस, समझ में आ रहा है, Mg प्लस। और ये कौन से स्टेप में यूज हो रहे हैं ये भी हमें मेंशन करना भूलना नहीं है। ये हो रहा है यहां पर फर्स्ट स्टेप में, मतलब जहां पर फॉस्फेट जुड़ रहा है वो फर्स्ट स्टेप, यानी कि ग्लूकोज का ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। अब ये सेकंड स्टेप क्या है, ग्लूकोज का फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट, इसमें तो यूज नहीं होगा, लेकिन यस फ्रुक्टोज का फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट में यूज हो जाएगा, यानी कि क्या थर्ड स्टेप में, फर्स्ट एंड थर्ड स्टेप में ये यूज हो जाएगा। सही बात है, फर्स्ट स्टेप में यूज हो गया और थर्ड स्टेप में यूज हो गया। अब यहां पर सेकंड चीज देखते हैं कि यहां पर ATP consumption, ATP consumption, ATP consumption कहां कितना हो रहा है, यहां पर कितने एटीपी के मॉलिक्यूल कंज्यूम हो रहे हैं, सर जल्दी से बताओ कितना हो रहा है। एक तो फर्स्ट स्टेप में यूज हो रहा है यहां पर कितना, यहां पर एक, और यहां पर ये दूसरा, अ, थर्ड स्टेप में हो रहा है, तो ये क्या हो गया हमारे दो एटीपी के मॉलिक्यूल कंज्यूम हो गए हैं। एटीपी के मॉलिक्यूल जो है यहां पर क्या हो गए, कंज्यूम हो गए। अब ये कौन से स्टेप पर हो रहे हैं ये भी हमें या-, याद रखना बहुत जरूरी है। कौन से स्टेप पर हो रहे हैं, ये हो रहे हैं हमारे फर्स्ट स्टेप पर, जहां पर हमारा मैग्नीशियम यूज होगा वहीं पर ये यूज होगा। First step and the third step पर ये क्या हो गया, यूज हो गया। समझ में आ रहा है, फर्स्ट स्टेप और थर्ड स्टेप में जो है ये क्या हो गया बेटा, यूटिलाइज हो गया है। समझ में आ रहा है, यूटिलाइज जो है हो गया है। समझ में आ रहा है। तो यहां पर हमने देखा कि किस तरह से जो glucose six phosphate get convert into glucose, sorry glucose phosphate, sorry glucose get convert into glucose six phosphate in the presence of the enzyme hexokinase. Then glucose six phosphate get convert into the fructose six phosphate because they are the isomer. That's why the enzyme is phosphohexoisomerase, right? Then the fructose six phosphate get converted into the fructose one six diphosphate kinase, enzyme kinase, because there is an addition of a phosphate molecule, then it is called as a phosphofructokinase, right? And then the fructose one six diphosphate get split into glyceraldehyde three phosphate and the dihydroxyacetone phosphate, that means the DHAP. And this takes place in the presence of the enzyme aldolase. Then they, the glyceride three, uh, glyceraldehyde three phosphate and the dihydroxyacetone phosphate, these are, they are the isomers, right? Then the DHAP get converted into the glyceraldehyde three phosphate in the presence of the enzyme triose phosphate isomerase, right? So ये हो गया हमारा यहां पर प्रिपरेटरी फेज। अब जो चीज बन गई है अब उस चीज का इस्तेमाल करेंगे कौन से फेज में, वो करेंगे हमारे नेक्स्ट फेज यानी कि पे ऑफ फेज में, राइट? पे ऑफ फेज में। अब पे ऑफ फेज देख लेना कि मेरे पास ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के दो मॉलिक्यूल बन गए, सही बात है, ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के दो मॉलिक्यूल मेरे यहां पर बन गए। अब इनके अंदर डालेंगे मिर्च मसाला और बहुत सारी चीजें बनाएंगे। बहुत सारी चीज मतलब क्या, पायरुविक एसिड हमारे फाइनल में यहां पर बना देंगे। लक्ष द्या कशा प्रकारे बनतो। आपल्याला माहिती आहे ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट आहे, याचं कन्व्हर्जन केला जातो वन थ्री बिस फॉस्फेट ग्लिसरेट। सो लक्ष द्या, तुम्हाला काय समजतंय, आतापर्यंत मी काय बघितलं की बघा, ग्लिसराल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट म्हणजे एकच फॉस्फेटचा मॉलिक्यूल आहे, पण याच्यामध्ये काय होतं की याच्यामध्ये वन थ्री बिस फॉस्फेट होता, म्हणजे दोन फॉस्फेट के मॉलिक्यूल आले. चला, इथला एक फॉस्फेट तर आलाय, पण एक फॉस्फेट अजून कुठून आलाय? म्हणजे काय इथं पण एटीपीचा नाश होणार, इथं पण काही एटीपीचा यूज केला जाईल? बिलकुल पण नाही. यहां पर एटीपी का यूज नहीं होगा, यहां पर सीधा सीधा जो है इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो होता है, यानी कि आईपी जो होता है, आईपी, इसको मैं आईपी कहता हूं, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, ये इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो है डायरेक्टली इस प्रोसेस के अंदर यूज हो जाता है, डायरेक्टली इस प्रोसेस के अंदर यूज हो जाता है। तो जो फॉस्फेट होगा वो फॉस्फेट डायरेक्टली यहां पर यूज होगा, है ना। अभी तक आपने देखा कि जहां पर भी एडिशन ऑफ फॉस्फेट हो रहा है, देखो यहां पर ग्लूकोज का ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट हो रहा है, एडिशन ऑफ फॉस्फेट हो रहा है, तो यहां पर एटीपी यूज हो रहा है। लेकिन जब आप यहां पर देखते हो कि हमारा सिक्स नंबर के स्टेप पर कि glyceraldehyde three phosphate get convert into one three bis bis phosphoglyceride, तो यहां पर जो फॉस्फेट का मॉलिक्यूल ऐड हो रहा है वो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, यानी कि जो फ्री फॉस्फेट का मॉलिक्यूल है वही सीधा जाकर यहां पर बाइंड हो रहा है। और ये जो प्रोसेस है आप अगर देखोगे तो आपको क्या समझ में आ रहा है कि यहां पर एक हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, है ना, यहां से जो है हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है। अब हाइड्रोजन रिमूव होना इसका मतलब क्या है? डीहाइड्रोजिनेस, समझ लेना। यहां पर इसका मॉलिक्यूल क्या है बेटा, इसका मतलब क्या है? डीहाइड्रोजिनेस। तो आप अगर देखोगे तो आपको क्या समझ में आता है, glyceraldehyde three phosphate get convert into one three biphosphoglyceride in the presence of enzyme triose phosphate dehydrogenase. समझ में आ रहा है, ट्रायोज फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस, इसके प्रेजेंस में यहां पर क्या होता है बेटा, ये जो होता है वन थ्री बीस फॉस्फेट बीस फॉस्फोग्लिसराइड यहां पर तैयार हो गया है, जो कि क्या है अभी भी थ्री कार्बन का ही मॉलिक्यूल है, क्योंकि ऑक्सी यहां पर ना कार्बन डाइऑक्साइड ऐड कर रहे ना कुछ कर रहे, तो यहां पर उतने ही कार्बन के मॉलिक्यूल रह गए। और आप अगर ध्यान से देखोगे तो ये किस एंजाइम, किस आयंस के प्रेजेंस में हो रहा है, जेड एन प्लस आयन के प्रेजेंस में जो है ये यूज हो रहा है। सही बात है, ओके, समझ में आ रहा है। यहां तक क्या हो रहा है कि हमारा एनएडी जो है, एनएडी, तो देखो यहां से जब हाइड्रोजन निकल रहा है तो हाइड्रोजन को एक्सेप्ट कौन करेगा, तो हाइड्रोजन एक्सेप्ट होने वाला कौन है यहां पर। अब हाइड्रोजन रिलीज हो रहा है यानी कि प्रोटॉन रिलीज हो रहा है, अब प्रोटॉन रिलीज हो रहा है तो इलेक्ट्रॉन भी रिलीज होगा, तो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कौन करेगा, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है एनएडी प्लस, है ना, एनएडी प्लस, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, प्लस माइनस प्लस साइन है, तो इलेक्ट्रॉन प्लस जो है उसने एनएडी प्लस ने जो है यहां पर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिए, कितने, दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिए, तो उससे बनेगी भी कितने, उससे हाइड्रोजन कितने एक्सेप्ट करना होगा उसको, सेम प्रोटॉन भी एक्सेप्ट करना होगा, यानी कि उसके साथ दो हाइड्रोजन के भी मॉलिक्यूल जुड़ जाते हैं, यानी कि ये क्या हो जाएगा, एनएडीएच2 मॉलिक्यूल यहां पर तैयार हो गया। ठीक है, ये कब हो रहा है, जब एक glyceraldehyde three phosphate get convert into one three bis phosphoglyceride, एक मॉलिक्यूल। अब मेरे पास तो यहां पर दो मॉलिक्यूल है, मेरे पास यहां पर दो मॉलिक्यूल है, तो यहां पर NADH2 भी कितने बनेंगे, मेरे पास दो NADH2 बन गए हैं। ओके चलो ये तो समझ में आ गया। Then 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 वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट का कन्वर्जन हो रहा है थ्री फॉस्फोग्लिसरेट के अंदर, ठीक है। यहां पर कन्वर्जन हो रहा है किसके अंदर? थ्री फॉस्फोग्लिसरेट के अंदर। अब मुझे समझ में आ रहा है, अब मुझे समझ में आ रहा है कि यहां पर दो फॉस्फेट के मॉलिक्यूल है। अब ये दो फॉस्फेट के मॉलिक्यूल से मेरे पास जो सेक-, न-, नेकन, अ, सेकंड जो हमारे पास प्रोडक्ट बन रहा है उसके अंदर बस एक ही फॉस्फेट का मॉलिक्यूल है। इसका मतलब क्या कि इसमें से एक फॉस्फेट मॉलिक्यूल को मैं निकाल दूंगा। अब निकालेगा फॉस्फेट मॉलिक्यूल वो ठीक है, लेकिन वो जाएगा किधर? तो हमारा एडीपी आगे आ जाता है, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट ये आगे जाता है कि मालिक मुझे दो, मुझे दो, मुझे दो, मुझे दो। तो ये क्या हो जाता है कि हमारा जो एडीपी है गेट कन्वर्ट इनटू एटीपी। समझ में आ रहा है? ADP get convert into ATP. So ये एडीपी सीधा कन्वर्ट हो गया एटीपी के अंदर, ठीक है। अब एक मॉलिक्यूल जब यहां पर कन्वर्ट हो रहा है तो एक एडीपी का दो, अ, एक एटीपी में कन्वर्ट हो जाएगा। अब ये तो ऑलरेडी दो मॉलिक्यूल है, तो यहां पर कितने एटीपी के मॉलिक्यूल तैयार हो जाएंगे? दो एटीपी के मॉलिक्यूल तैयार हो गए हैं। समझ में आ रहा है? दो एटीपी के मॉलिक्यूल तैयार हो गए। तो इसी को देखो, यहां पर कोई भी चीज नहीं हो रही, यहां पर सीधा जो है अ, हमारा जो फॉस्फेट निकल रहा है कहां से, वन थ्री फॉस्फोग्लिसर, बिस फॉस्फोग्लिसरेट से जो हमारा फॉस्फेट निकल रहा है उसको एडीपी सीधा एक्सेप्ट कर रहा है, सीधा हमारे पास एटीपी यहां पर बन रहा है। तो इसी को मैं कहता हूं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन। यालाच मी काय म्हणतो, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरायलेशन। और ये अगर आप अगर देखो तो एडिशन ऑफ और रिमूवल ऑफ द फॉस्फेट, ये जो होता है काइनेज के प्रेजेंस में होता है। देखो तो यहां पर क्या हुआ, फॉस्फोग्लिसरेट, फॉस्फोग्लिसरेट काइनेज के प्रेजेंस में और Mg प्लस आयन के प्रेजेंस में एडीपी से एटीपी यहां पर बन गया है। सॉरी, एटीपी से एटीपी नहीं, ये तो फॉस्फेट निकल गया, ये बन गया थ्री फॉस्फोग्लिसरेट यहां पर बन गया। ओके, आता हा जो थ्री फॉस्फोग्लिसरेट आहे हा कन्वर्ट होतो टू फॉस्फोग्लिसरेट मध्ये। आता याच्यामध्ये फॉस्फरस मॉलिक्यूल निघलेला नाहीये, फक्त फॉस्फरस मॉलिक्यूलची लोकेशन चेंज झालेली आहे, बरोबर आहे। फॉस्फरस मॉलिक्यूलची काय झालंय, फॉस्फरस, अ, फॉस्फरस क्या होता है, फॉस्फोरस मॉलिक्यूल की क्या हो गई, लोकेशन चेंज हो गई। तो इतना ध्यान देना कि three phosphoglycerate get convert into two phosphoglycerate in the presence of phosphoglycerate mutase. यहां पर एक एंजाइम हो रहा है फॉस्फोग्लिसरेट म्यूटेज, ये एंजाइम यूज हो रहा है और मेरे पास बन गया टू फॉस्फोग्लिसरेट। समझ में आ गया। अब आप अगर देखोगे तो टू फॉस्फोग्लिसरेट से आप अगर देखोगे तो टू फॉस्फो, अ, टू फॉस्फो इनॉल पायरुवेट यहां पर तैयार हो रहा है, ठीक है। टू फॉस्फो इनॉल पायरो फिनॉल यहां पर टू फॉस्फो इनॉल पायरुवेट यहां पर तैयार हो रहा है, ठीक है। अब यहां पर आप देखोगे कि हाइड्रोजन का, सॉरी, वाटर का मॉलिक्यूल यहां पर रिलीज हो रहा है, तो इनोलेज यहां पर हो गया। और वहीं पर जब टू फॉस्फो इनॉल पायरुवेट, ठीक है, जब कन्वर्ट हो जाता है हमारा फाइनल प्रोडक्ट यानी कि पायरुविक एसिड में, तब यहां से भी क्या निकलता है, एक एडीपी बाहर निकलता है। तो आपको पता है काइनेज यहां पर चिपका होगा, ठीक है। तो यहां पर पायरुवेट बन रहा है यानी कि पायरुविक एसिड बन रहा है, तो इसलिए दो टू फॉस्फो इनॉल पायरुवेट का जब कन्वर्जन होता है हमारे पायरुविक एसिड में in the presence of pyruvate kinase, so दो एटीपी से, सॉरी, सॉरी, दो एडीपी से फिर से मेरे पास दो एटीपी यहां पर बन जाएंगे। दिमाग लगाओ आराम से।
समझ में आ रहा है? दिमाग लगाओ, आराम से हो जाएगा। तो आपको क्या समझ में आ रहा है? आपको क्या समझ में आता है? The very first step, the very ions कौन से कौन से इन्वॉल्व है इसके अंदर, आयंस कौन से कौन से इन्वॉल्व है, आयंस कौन से कौन से इन्वॉल्व। सबसे पहली बात तो मुझे यहां पर दिख रहा है Zn प्लस, है ना, Zn प्लस ये कहां पर यूज हो रहा है बेटा, ये कहां पर यूज हो रहा है? ये बस और बस सिक्स नंबर के स्टेप पर यूज हो रहा है, सिक्स नंबर के स्टेप पर यूज हो रहा है। अब वहीं पर मेरे पास सेकंड है Mg प्लस, तो जहां पर हमारा फॉस्फेट मॉलिक्यूल निकल रहा है या फिर जुड़ रहा है वहां पर तो Mg प्लस यूज होना ही होना है। तो कहां कहां पर हो रहा है? जैसे कि सेवंथ नंबर के स्टेप पर, सेवंथ, सही बात है। उसके बाद कहां पर हो रहा है? सेवंथ पर हो रहा है। आप अगर देखोगे तो हाँ यहां पर भी हो रहा है, ठीक है, नाइन्थ नंबर के यहां पर हो रहा है, ठीक है, और यहां पर टेंथ नंबर के यहां पर भी हो रहा है, यहां पर यूज, ठीक है, समझ में आ रहा है? इज इट क्लियर? समझ में आ रहा है? तो यहां पर क्या हो रहा है कि इस तरह से एक दो तीन जगह पर मेरा यहां पर मैग्नीशियम आयन जो है यहां पर यूज हो रहा है। ओके, अब उसके बाद एटीपी जनरेशन, ध्यान देना, ध्यान देना, ध्यान देना, ठीक है। टोटल जनरेशन लिख दूंगा यहां पर, टोटल जनरेशन, ठीक है। टोटल जनरेशन के अंदर क्या क्या आएगा बेटा? तो सबसे पहले हम बात करेंगे एटीपी की। सबसे पहले हम बात करेंगे एटीपी, ठीक है। एटीपी के कितने मॉलिक्यूल बन रहे हैं? एटीपी के आप अगर देखोगे तो यहां पर दो मॉलिक्यूल, यहां पर दो मॉलिक्यूल, यानी कि ऑल टोटल फोर एटीपी के मॉलिक्यूल यहां पर बन रहे हैं। और यहां पर कहां कहां कौन से कौन से स्टेप में बन रहे हैं? सबसे पहले स्टेप है हमारे सेवंथ नंबर और second one is the tenth number, ठीक है। Seventh and tenth, seventh and tenth number के स्टेप पर क्या हो रहा है? यहां पर एटीपी का जनरेशन हो रहा है। अब मेरे साथ और एक चीज यहां पर प्रोड्यूस हो रही है, वो एक चीज है, वो है हमारे पास क्या है? NADH2, सही बात है। मेरे पास और एक चीज जनरेट हो रही है, वो है क्या? NADH2, NADH2। NADH2 के कितने मॉलिक्यूल तैयार हो रहे हैं? NADH2 के बस और बस दो ही मॉलिक्यूल तैयार हो रहे हैं। और कौन से स्टेप पर? वो हो रहे हैं हमारे यहां पर सिक्स नंबर के स्टेप पर। कहां पर हो रहा है? सिक्स नंबर के स्टेप पर मुझे यहां पर यू, अ, बनते हुए दिख रहे हैं। यहां तक क्लियर है? ओके। और मेरे पास, मेरे पास यहां पर और एक चीज बन रही है, वो है कि हमारी H2O। H2 के कितने मॉलिक्यूल बन रहे हैं? दो मॉलिक्यूल बन रहे हैं। और वो कौन से स्टेप पर बन रहे हैं? वो बन रहे हैं नाइन्थ स्टेप पर। समझ में आ गया? वो क्या बन रहे बेटा? नाइन्थ स्टेप पर जो है यहां पर एक जो है वाटर का मॉलिक्यूल, यानी कि दो वाटर के मॉलिक्यूल मुझे बनते हुए दिख रहे हैं। आई थिंक यहां तक तो आपको समझ में आ गया कि ये glycolysis कैसे होती है, दस स्टेप में होने वाली है। समझ में आ रहा है? दस स्टेप में। तो चलिए एक बार फिर से इसको रिवाइज कर देते। देखो, glucose six, glucose convert into glucose six phosphate, then glucose six phosphate convert into glucose sorry fructose six phosphate, fructose six phosphate accept one, uh, phosphate from the ATP, then it convert into fructose one six diphosphate.
Then fructose 1,6 diphosphate gets split into two molecule, that is a glyceraldehyde 3 phosphate and DHAP, that is dihydroxyacetone phosphate, right? Then dihydroxyacetone phosphate get converted into glyceraldehyde 3 phosphate. Then there is a presence of two molecules of the glyceraldehyde 3 phosphate. Okay, in the presence of the triose phosphate dehydrogenase, that is removal of the hydrogen, okay, the glyceraldehyde 3 phosphate get convert into 1,3 bisphosphoglycerate, right? कशामध्ये कन्वर्ट होतो? 1,3 bisphosphoglycerate. ओके, आता 1,3 bisphosphoglycerate मधून मला एक फॉस्फेटचा मॉलिक्यूल काढायचा आहे, then it get convert into 3 phosphoglycerate, right? और यहां पर क्या हो जाएगी, दो एटीपी के मॉलिक्यूल तैयार हो जाएगी, क्योंकि दो मॉलिक्यूल ऑफ 1,3 बाइफॉस्फोग्लिसरेट यहां पर प्रेजेंट है। ओके, आता जो 3 फॉस्फोग्लिसरेट आहे याच्यामधला जो फॉस्फेटच्या मॉलिक्यूलची पोझिशन चेंज केली आहे, 2 नंबरच्या याच्यावर घेऊन गेला कार्बनवर, so ultimately it is three two phosphoglycerate, right? और यहां पर भी कितने हैं, दो ही मॉलिक्यूल है। ओके, अब क्या होता है कि 2 फॉस्फोग्लिसरेट के मॉलिक्यूल से हाइड्रोजन, सॉरी वाटर का मॉलिक्यूल निकाल दूंगा और मेरे पास क्या बन जाएगा, 2 phosphoenol pyruvate, and by the removal of the phosphate molecule get convert into, uh, that means the phosphoenol pyruvate get convert into the pyruvic acid, and that's it. और यही पर जो है हमारी यहां पर जो है क्या हो गई बेटा, glycolysis की स्टेप कंप्लीट हो गई, राइट। anaerobic respiration की बात कर रहे हैं तो fermentation को तो भूलना नहीं पड़ेगा, fermentation को तो याद रखना पड़ेगा। तो fermentation कैसे होता है, देखो सब लोग ध्यान देना। fermentation मैंने कहा था कि दो टाइप का fermentation होता है, ठीक है। एक तो होगा लैक्टिक एसिड तैयार होगा तो lactic acid fermentation, and the second one is the अगर अल्कोहल तैयार होता है तो अल्कोहलिक fermentation. ओके, चलो यही, यही बात दिमाग में रखते हैं। तो सबसे पहली स्टेप क्या है बेटा कि हमारे पास glycolysis हो गया, ग्लूकोज से जो है हमारे पास पायरुवेट बन गया, है ना, ग्लूकोज से मेरे पास पायरुवेट बन गया, 3 कार्बन का कंपाउंड है। ओके, अब देखो यहां से जो पायरुवेट होता है वो पायरुवेट जो होता है लैक्टिक एसिड डिहाइड्रोजिनेस के प्रेजेंस में pyruvate get convert into the lactate, lactate means lactic acid के अंदर जो है यहां पर कन्वर्ट हो जाता है। और आप अगर देखोगे तो, आप अगर देखोगे तो यहां पर एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल जुड़ गया, यहां पर एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल जुड़ गया, तो यह हाइड्रोजन आया कहां से भैया? जो glycolysis के अंदर दो NADH2 के मॉलिक्यूल बने थे, उसी दो NADH2 के मॉलिक्यूल से जो है हमने हाइड्रोजन निकाल दिए। अब ये दो NADH2 जो था वो किसमें कन्वर्ट हो गया, NAD में कन्वर्ट हो जाएगा। सही बात है, सही बात है। तो ये पायरुवेट को मैंने दो हाइड्रोजन जब दे दिए, कहां से दिए, NADH2, DH2, H2 मतलब क्या, वहां से मैंने हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल निकालकर इसको दे दिए, और इस तरह से यहां पर पायरुवेट का कन्वर्जन हो जाता है लैक्टेट के अंदर, यानी कि लैक्टिक एसिड के अंदर। समझ में आ रहा है? और यहां पर हमारा जो है NADH2 यहां पर खत्म हो रहा है, मतलब खर्च हो रहा है यहां पर। सही बात। और वहीं पर आप अगर देखोगे कि मुझे अल्कोहलिक जब fermentation देखता हूं तो इसके अंदर क्या समझ में आता है कि ग्लूकोज से सबसे पहले पायरुवेट बना by the process of glycolysis.
खूप सोपं आहे, आपल्याला माहिती आहे कशा प्रकारे बनलेला आहे, राईट. आता पायरुवेट जो बनला, आता पायरुवेट जर तुम्ही जर बघायला गेला, पायरुवेटमध्ये 1 2 3 कार्बन आहेत, ठीक आहे. या कार्बन मधून जर मी एक सीओ टू जर काढून टाकला, या 3 कार्बन मधून जर सीओ टू काढलाय, तर मला सांगा सीओ टू निघाल्यामुळे काय झालं की याच्यामध्ये, याच्यामध्ये हा जर सीओ टू पूर्णपणे निघून गेला याच्यामधून, ठीक आहे. सो वाचले किती, फक्त 2 कार्बन, आणि 2 कार्बन वाला माझ्यापाशी कंपाऊंड तयार झाला ॲसिटाल्डिहाइड. क्या तैयार हो गया? एसिटाल्डिहाइड मेरे पास तैयार हो गया है, ठीक है। अब ये जो एसिटाल्डिहाइड है मेरे पास, इस एसिटाल्डिहाइड को फिर से यहां पर हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल चाहिए था, तो हाइड्रोजन देगा कौन? कोई नहीं। हमारे पास जो glycolysis के अंदर जो NADH2 बना था, यही NADH2 जो है यहां पर हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल दे देगा। ये देखो यहां पर एक हाइड्रोजन और ये देखो यहां पर एक हाइड्रोजन, और मेरे पास बन गया इथेनॉल। मेरे पास क्या बन गया बेटा? इथेनॉल यहां पर बन गया है। समझ में आ रहा है? इथपर्यंत गोष्ट समजले? काय बनलेला आहे? इथेनॉल माझ्यापर्यंत बनलेला आहे. सो तुम्ही जर लक्षात देताय, तुम्हाला काय समजत आहे की overall in anaerobic respiration, overall in anaerobic respiration there is a synthesis of only 2 molecules of ATP, 2 molecules of ATP, और वो भी कहां से बन रहे हैं? सिर्फ और सिर्फ glycolysis से बन रहे हैं, है ना। Glycolysis से ही सिर्फ और सिर्फ क्या बन रहे हैं यहां पर? 2 मॉलिक्यूल यहां पर बन रहे हैं। क्यों? अरे glycolysis में आप अगर देखोगे तो आपको क्या समझ में आता है कि यहां पर कंजम्पशन हो गया 2 एटीपी मॉलिक्यूल का, और यहां पर आप अगर देखोगे कि सिंथेसिस हो गया 4 एटीपी मॉलिक्यूल का, लेकिन जो पहले 2 खर्च हो गए तो ओवरऑल glycolysis से कितने एटीपी मॉलिक्यूल बनेंगे? बस 2 ही एटीपी के मॉलिक्यूल तो बनेंगे, क्योंकि पहले प्रिपरेटरी फेज में तो 2 एटीपी मॉलिक्यूल खर्च हो गए थे। सही बात है, ओके चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो आपको क्या समझ में आ रहा है कि यहां पर fermentation जो हमारी सेकंड स्टेप है aerobic respiration के अंदर, वहां पर बिल्कुल भी कोई भी एटीपी नहीं बन रहा है, कोई भी एटीपी नहीं बन रहा है, which means the glycolysis produce only 2 ATP molecules, है ना, है ना। मेरे पास कितने बन गए? बस 2 ही एटीपी के मॉलिक्यूल यहां पर बन गए हैं। समझ में आ रहा है? यहां तक बात समझ में आ रही, क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो anaerobic respiration हमने खत्म कर लिया। आता त्याच्यानंतर माझ्यापाशी सेकंड रेस्पिरेशनची प्रोसेस आहे, ती कुठली? Aerobic respiration. आता aerobic respiration काय असणार? काही नसणार. माझ्यापाशी जर ग्लुकोज आहे, बरोबर आहे, ग्लुकोजला तोडतो मी in the presence of oxygen, in presence of oxygen. So याच्यामुळे काय होतं की माझ्यापाशी मॉलिक्यूल बनतील. काय बनतील याच्यामध्ये मॉलिक्यूल मला, की याच्यामध्ये मला थर्टी एट एटीपीचे मॉलिक्यूल मिळतील, राईट. आणि त्यासोबतच मला सीओ टू मिळणार आणि त्यासोबतच मला एच टू ओ पण मिळणार. ही माझी ओव्हरऑल प्रोसेस असणार. कशाची? Aerobic रेस्पिरेशनची. कशाची? Aerobic रेस्पिरेशनची ओव्हरऑल प्रोसेस असणार. बघा, aerobic respiration involve molecular oxygen during oxidation of glucose, right. Glucose is completely oxidized in this process. वहां पर ग्लूकोज का कंप्लीट ऑक्सीडेशन नहीं हुआ था anaerobic respiration के अंदर, है ना। वहां पर कंप्लीट ऑक्सीडेशन नहीं हुआ था। जितने इलेक्ट्रॉन निकाल सकते, ऑक्सीडेशन मतलब क्या होता है? रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन और एडिशन ऑफ द एडिशन ऑफ द ऑक्सीजन और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, सही बात है। हाइड्रोजन को अगर रिमूव करोगे तो इलेक्ट्रॉन तो वैसे भी रिमूव हो जाना है, सही बात है। ओके, तो यहां पर कंप्लीटली ग्लूकोज को तोड़ा जाता है किसके, aerobic respiration के अंदर, ठीक है। ओके, चलिए अब पढ़ते हैं यहां पर। अब आप अगर देखोगे तो आपको क्या समझ में आता है कि मेरे पास यहां पर देखो, सबसे पहले मेरे पास पायरुवेट बना, कहां पर, glycolysis के अंदर। आता आपल्याला माहिती आहे की पायरुवेटला सेकंड स्टेपमध्ये जायला पाहिजे, तो म्हणजे कुठली, kreb cycle. आणि kreb cycle होते ती कुठे, मायटोकॉन्ड्रियाच्या आतमध्ये, राईट। आणि त्या kreb cycle मध्ये पायरुवेटचा यूज व्हायला पाहिजे, पण डायरेक्टली पायरुवेटला अलाउ केला जात नाही। समझ में आ रहा है? डायरेक्टली पायरुवेट को इस kreb cycle के अंदर नहीं डाला जाता है। तो पायरुवेट को सबसे पहले कन्वर्ट किया जाता है किसी दूसरे प्रोसेस में, किसी दूसरे सबसे, अ, क्या सब्सटेंस में। कैसे, सब लोग ध्यान देना कि देखो यहां पर मेरे पास पायरुविक एसिड है जो कहां पर बना था, kreb cycle के यहां पर बना, सॉरी जो हमने glycolysis के अंदर देखा था। अब इस पायरुविक एसिड के साथ यहां पर इसके ऊपर से यहां पर एक जो है CO2 का मॉलिक्यूल निकाला जाता है, यानी कि मुझे एक समझ में आ गया कि यहां से एक कार्बन का मॉलिक्यूल कम हो गया। ओके, पायरुविक एसिड जब यहां पर कंबाइन हो जाता है कोएंजाइम ए के साथ और यहां से हाइड्रोजन का भी मॉलिक्यूल निकाला जाता है। अब हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल निकालेगा तो भैया एक्सेप्ट कौन करेगा, एनएडी प्लस, सही बात है। तो यहां पर आपको समझ में आ गया कि एनएडी प्लस जो है यहां पर हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल एक्सेप्ट करके NADH2 plus में क्या होता है, NADH प्लस में जो है यहां पर कन्वर्ट हो जाता है, सही बात है, NADH2 में यहां पर कन्वर्ट हो गया, समझ में आ रहा है। अब pyruvic acid get combined with the coenzyme A, then it convert into acetyl coenzyme A. तो यहां पर मेरे पास प्रोडक्ट क्या बन गया, यहां पर एसिटिल कोएंजाइम ए प्रोडक्ट बन गया है। इसी के साथ यहां पर CO2 का मॉलिक्यूल निकल गया है, समझ में आ रहा है, क्या निकल गया है, CO2 का मॉलिक्यूल यहां से निकल गया है। यहां तक बात क्लियर है, बात क्लियर है। अब ये सारी की सारी चीजें क्या होता है, एक कॉम्प्लेक्स के अंदर बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं, उन कॉम्प्लेक्स के अंदर होता है पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज। डिहाइड्रोजिनेज, डिहाइड्रोजिनेज जैसे ही बोल दिया तो हाइड्रोजन निकल रहा है, तो हाइड्रोजन को एक्सेप्ट कौन करेगा, Na, NAD plus जो है एक्सेप्ट करेगा और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, NADH2 में यहां पर कन्वर्ट हो गया। कौन ऐड हो रहा है, कोएंजाइम ए ऐड हो रहा है और बन क्या रहा है, एसिटिल कोएंजाइम ए, और यहां पर क्या हो रहा है, CO2 molecule जो है एक निकल रहा है, ठीक है। अब ये जो एसिटिल कोएंजाइम है, ये जो एसिटिल कोएंजाइम ए बना है, ये सीधा जाएगा किसके अंदर, हमारे सेकंड स्टेप यानी कि kreb cycle के अंदर चला जाएगा। सब लोग ध्यान देना, this is an oxidative decarboxylation reaction. Oxidative decarboxylation क्यों, ऑक्सीडेटिव डिकार्बोक्सिलेशन क्यों? देखो ऑक्सीडेटिव मतलब क्या कि यहां पर हमारे पास यहां से जो पायरुविक एसिड से जो हमारा हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन निकल गया, यानी कि क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया, तो ऑक्सीडेटिव हो गया और यहां पर CO2 भी निकल गया, तो इसके लिए क्या कहूंगा, oxidative decarboxylation, oxidative decarboxylation, oxidative decarboxylation. समझ में आ रहा है?
It is catalyzed by the multi enzyme, बहुत बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं, पाइरुवेट डिहाइड्रोजिनेस कॉम्प्लेक्स, इसको मैं क्या कहता हूं पीडीएच, ठीक है, यालाच काय म्हणतो मी PDH, pyruvate dehydrogenase complex, pyruvate dehydrogenase complex. This enzyme is present in the mitochondria of the eukaryotes, ठीक है। सो ये जो link रिएक्शन होती है, ये link रिएक्शन होती कहां पर होती है? ये होती है माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स के अंदर। तो आपने सेल, सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ा होगा, तो माइटोकॉन्ड्रिया की आउटर मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन, और इनर मेम्ब्रेन जो एक स्पेस क्या, क्या, क्या करती है, कैप्चर करती है, एक, अ, होल्ड करती है, उस स्पेस को मैं, मैं कहता हूं माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, ठीक है। उसके अंदर लिक्विड होता है माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। तो ये एंजाइम प्रेजेंट कैसे होता है? जब यूकैरियोट की बात होती है तो उसके माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, और वहीं पर जो हम प्रोकैरियोटिक बात करें तो उसके साइटोसोल के अंदर होता है। कहां पर होता है? साइटोसोल, यानी कि साइटोप्लाज्म जो होता है उसके अंदर यहां पर प्रेजेंट होता है। तो आपको यहां पर ओवरऑल जनरेशन क्या दिख रहा है, यहां पर क्या बन रहे हैं, यहां पर मेरे पास, यहां पर आप अगर देखोगे कि टोटल जनरेशन क्या हो रहा है, यहां पर टोटल जनरेशन, जनरेशन, ठीक है, टोटल जनरेशन क्या हो रहा है, एसिटिल कोएंजाइम तो ये बन ही तो रहा है, ये तो ठीक है, ये तो दो मॉलिक्यूल, मतलब देखो एक पायरुविक एसिड से एक एसिटिल कोएंजाइम ए बनेगा, मेरे पास तो दो पायरुविक एसिड के मॉलिक्यूल तैयार हो गए glycolysis के अंदर, तो वो दो पायरुवेट के मॉलिक्यूल के, आ, दो पायरुवेट के अगर मॉलिक्यूल अगर मैं डाल देता हूं link रिएक्शन के अंदर, तो यहीं पर क्या हो गया, दो एसिटिल कोएंजाइम के मॉलिक्यूल मिलेंगे, एक NADH2 का मॉलिक्यूल यहां से बन रहा है, अगर दो पायरुवेट मॉलिक्यूल यूज कर लूं तो कितने मिलेंगे, दो NADH2 के मॉलिक्यूल मिल जाएंगे, सही बात है। और वहीं पर दो, अगर मैं पायरुविक एसिड से एक पायरुविक एसिड से अगर एक CO2 बाहर निकल रहा है तो दो पायरुविक एसिड से कितने निकलेंगे, मुझे दो CO2 के मॉलिक्यूल यहां पर मिल जाएंगे। समझ में आ रहा है? सो मेरे पास नेट क्या मिला, यहां पर मुझे एसिटिल कोएंजाइम ए मिला और मुझे जो है आगे प्रोसेस में यूज होने वाले NADH2 ये भी मॉलिक्यूल मिल गए। समझ में आ रहा है? एक मॉलिक्यूल से देखो, एक पायरुविक एसिड का मॉलिक्यूल खर्च करूंगा तो यहां पर एक NADH2 बन जाएगा और एक CO2 बन जाएगा और एक एसिटिल कोएंजाइम बन जाएगा। लेकिन glycolysis के अंदर दो पायरुविक एसिड मॉलिक्यूल तैयार हो गए, पायरुवेट के मॉलिक्यूल, तो वो दो पायरुविक मॉलिक्यूल अगर मैं यूज करता हूं तो मेरे पास दो NADH2 के मॉलिक्यूल, दो एसिटिल कोएंजाइम के और दो CO2 के मॉलिक्यूल यहां पर तैयार मिल जाएंगे। सही बात है। चलो अब ये तो हो गया link रिएक्शन। अब मेरे पास क्या बन गया, एसिटिल कोएंजाइम, गर्मा गर्म एसिटिल कोएंजाइम बन गया। अब इसको मैं यूज कर सकता हूं हमारे आने वाले प्रोसेस में। आने वाले प्रोसेस में यानी कि क्या है, किसके बारे में बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं kreb cycle में। हैंस क्रेब, इन्होंने ये फाइंड आउट किया था kreb cycle, ठीक है। हैंस क्रेब इन्होंने फाइंड आउट की थी ये साइकिल, इसलिए इसको कहा जाता है kreb cycle. सही बात है, इसलिए इसको कहा जाता है kreb cycle, ठीक है। अब इसके दूसरे भी नाम है, tricarboxylic acid cycle, tricarboxylic acid cycle, और इसको दूसरा भी नाम है सिट्रिक एसिड साइकिल। ये नाम क्यों दिए गए हैं, क्या नौबत आ पड़ी थी, सारी चीजें पढ़ाऊंगा भैया, टेंशन मत लो। देखो <clears throat> अब सबसे पहले यहां पर क्या हो रहा है, pyruvic acid produced by the glycolysis जो हमने देखा था, undergo aerobic oxidation in the mitochondrial matrix through the TCA cycle, ठीक है। तो वो पायरुविक एसिड को जो है सबसे पहले हमने एसिटिल कोएंजाइम में कन्वर्ट कर दिया था, अब उसको ही हम तोड़ेंगे भैया, बढ़िया से तोड़ेंगे। This cycle serve a common oxidative pathway for carbohydrate, fats and the protein, ठीक है। तो ये कॉमन स्टेप है, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट से जो यहां पर बन गया, क्या कार्बोहाइड्रेट से जो हमारे पास पायरुविक एसिड बन गया वो भी आएगा टीसीए साइकिल के अंदर, और फैट से जो हम एसिटिल कोएंजाइम ए बनाते हैं वो भी सीधा आ जाएगा टीसीए साइकिल, और प्रोटीन से भी हम यहां पर क्या बनाते हैं, हमारे पास पायरुविक एसिड बन जाता है, ठीक है, पायरुवेट बन जाता है, तो उसको भी हम इस्तेमाल करेंगे इसी साइकिल के अंदर। देखो, Moreover, some intermediate of the TCA cycle are used in the synthesizing important biomolecules such as the glutamate और aspartate. ये वाले पोर्शन को बाद में समझते हैं, पहले इस साइकिल को समझते हैं। साइकिल मतलब चक्का भैया, ठीक है, इस तरह से कुछ भी चक्का चलेगा। देखो सब लोग ध्यान देना, आपके बुक में भी दिया गया है, यहां पर अगर क्लियरली नहीं दिख रहा है तो आपको यहां पर समझ में आ जाएगा, आपके बुक यहां पर रेफर करो। देखो, सो मेरे पास सबसे पहले पायरुविक एसिड था, पायरुविक एसिड का कन्वर्जन कर दिया मैंने एसिटिल कोएंजाइम ए में, तो मुझे इतना तो समझ में आ रहा है कि ये वाली प्रोसेस कौन सी है, ये वाली प्रोसेस है link रिएक्शन। ये कहां पर प्रोसेस है बेटा, ये है link रिएक्शन, जिसके अंदर pyruvate get convert into acetyl coenzyme A, और उसी से क्या निकला था, CO2 भी निकला था और NADH2 भी निकला था। यहां तक बात क्लियर है, यहां तक बात क्लियर है। अब देखो, अब ये जो एसिटिल कोएंजाइम है इसी को अलाउ है, यही अलाउ है कि भाई तू ही जाएगा kreb cycle में, पायरुवेट वायरुवेट ये तुच्छ प्राणी हमारे पास नहीं आएंगे, ठीक है, ओके चलो मान लेते। एसिटिल कोएंजाइम ए हमारे ऑक्सैलो एसिटेट के साथ है ना, ये ऑक्सैलो एसीटेट कितना है बेटा, चार कार्बन का कंपाउंड है मेरे पास। एसिटेट क्या है बेटा, एसिटिल कोएंजाइम में कितना है, दो कार्बन का कंपाउंड है। सो अल्टीमेटली ये दो कार्बन का यहां पर एसिटिल कोएंजाइम ए और चार कार्बन का ऑक्सैलो एसिटेट, ये कंबाइन होकर, ये कंबाइन होकर हमारे पास फर्स्ट यहां पर प्रोडक्ट बन जाता है जिसका नाम है साइट्रेट, जिसका नाम है साइट्रेट। और साइट्रेट को ही मैं लिख सकता हूं सिट्रिक एसिड, और that's why हमने kreb cycle को नाम दिया था सिट्रिक एसिड साइकिल। समझ में आ गया, kreb cycle को नाम दिया था सिट्रिक एसिड साइकिल। अब ये सिट्रिक एसिड साइकिल तो प्रूव हो गया, kreb cycle भी प्रूव हो गया, लेकिन ये टीसीए क्या होता है, तो चलिए जानते हैं टीसीए क्या होता है। अगर आप सिट्रेट की बात करते हो तो सिट्रेट अगर मॉलिक्यूल है, सिट्रेट अगर मॉलिक्यूल है तो इसका फॉर्मूला देखो, केमिकल फॉर्मूला कैसे होता है, यहां पर, यहां पर होता है, अरे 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 ओके ठीक है, C H two C एक minute, O O H, O H, C H two, ठीक है, यहां पर होता है सी एच ओ, अरे यार सी, हाँ बराबर है, ओ ओ एच, ठीक है, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो आपको यहां पर क्या समझ में आ रहा है कि मेरे पास यहां पर कितना है, ये एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ये दूसरा कार्बोक्सिलिक ग्रुप और ये तीसरा कार्बोक्सिलिक ग्रुप मुझे यहां पर देखने को मिल रहा है, समझ में आ रहा है। तो आप अगर देखोगे तो जो ये साइट्रेट पहले मॉलिक्यूल बनता है, अरे यहां पर मैंने गलती से जो है ना यहां पर ये लिख दिया, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, रुक जाओ, ठीक है ठीक है, एक मिनट, हाइड्रोजन को मैंने यहां पर मतलब लिखने की जरूरत नहीं है, वैसे लिख दिया था, ठीक है। चलो अब देखो आपको क्या समझ में आ रहा है कि यहां पर तीन यहां पर हमारे किसके कार्बोक्सिलिक ग्रुप ऐड हो रहे हैं, तीन कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, इसलिए इसको नाम कहा जाता है ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, इसको ही कहा जाता है ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल। ओके, अब चलो, अब यहां पर खेला समझना भैया, ठीक है, बहुत बढ़िया सा खेला है। समझ, खेला कैसे भैया कि सबसे पहले एसिटिल कोएंजाइम ए जो हमारे कहां पर था, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में तैयार हुआ था, और ये kreb cycle भी माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में ही चलती है, समझ में आ रहा है। अब देखो acetyl coenzyme के, acetyl coenzyme A get add with the oxaloacetate and convert into the citrate, ठीक है। तो साइट्रेट इसके पास कितने कार्बन हो गए, छह कार्बन के मॉलिक्यूल यहां पर हो गए, ठीक है। कितने कार्बन के मॉलिक्यूल हो गए, छह कार्बन के मॉलिक्यूल हो गए। ये किस प्रेजेंस में होता है, ये होता है साइट्रेट सिंथेटेज, ठीक है, साइट्रेट सिंथेटेज। अब इसमें ये पूरा का पूरा यूज नहीं हो रहा, ये कोएंजाइम ए वाला पार्ट जो है ये रिमूव हो जा रहा है, समझ में आ रहा है। मी क्या म्हणतो की ऑक्झॅलो ऍसिटेट आला, ऍसिटिल कोएन्झाईम ए आला, तर ऍसिटिल पार्ट आणि ऑक्झॅलो ऍसिटेट पार्ट हाच फक्त सायट्रेट बनवतो आणि कोएन्झाईम ए जो आहे तो कोएन्झाईम काय होतो, रिमूव्ह होऊन जातो. कोएन्झाईम काय झालं, रिमूव्ह झाला. Okay, then the citrate which is six carbon compound get convert into the cis aconitate, ठीक है। तो ये किस प्रेजेंस में होता है, ये एकोनिटेज एंजाइम के प्रेजेंस में होता है, और यहां से वाटर मॉलिक्यूल रिमूव, यहां पर वाटर मॉडल, वाटर मॉलिक्यूल कंज्यूम हो रहा है, यहां से वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो रहा है, ठीक है, डिहाइड्रेशन हो रहा है। ओके, आता जो सिस ॲकोनिटेट आहे, सिस ॲकोनिटेट कन्वर्ट होतो आयसोसायट्रेट मध्ये. ऍक्च्युअली हा जो दिसताना आपला इंटरमिडिएट आहे, सायट्रेटचा आयसोसायट्रेट मध्ये कन्वर्ट होतो, पण हा जो सिस ॲकोनिटेट जो आहे हा मधामधला इंटरमिडिएट प्रोडक्ट आपल्याला बघायला भेटतो, राइट. अब देखो साइट्रेट का कन्वर्जन हो गया cis aconitate in the presence of aconitase enzyme. अब सिस एकोनिटेज का एंजाइम जो होता है वो, अ, क्या होगा, वो कन्वर्ट हो जाएगा isocitrate in the presence of aconitase enzyme. अब यहां पर वाटर मॉलिक्यूल फिर से क्या हो रहा है, इन्वॉल्व हो रहा है, वाटर का जो है इस्तेमाल फिर से यहां पर हो रहा है। ओके, अब देखो, अब ये जो आइसोसाइट्रेट है, isocitrate get convert into oxalosuccinic acid.
समझ में आ रहा है? अब एक्चुअली आइसोसाइट्रेट जो होता है वो सीधा अल्फा कीटोग्लूटारेट में क्या होना चाहिए, कन्वर्जन होना चाहिए, लेकिन यहां पर एक इंटरमीडिएट बनता है ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड, ठीक है, बहुत और ज्यादा डिटेल में बताया गया, ठीक है, लक्ष्य द्या। Isocitrate get convert into oxalosuccinic acid in the presence of enzyme isocitrate dehydrogenase. Dehydrogenase, dehydrogenase मतलब क्या हो रहा है, हाइड्रोजन निकल रहा है। भैया अगर हाइड्रोजन निकलेगा तो एक्सेप्ट कौन करेगा, एक्सेप्ट कोई नहीं करेगा, एक्सेप्ट करेगा एनएडीएच, ठीक है ना। NADH2 जो है यहां पर फिर से यहां पर तैयार हो जाएगा, जैसे हमने kreb cycle और लिंक, सॉरी, जैसे हमने glycolysis और लिंक्स, अ, रिएक्शन के अंदर देख लिया था। ओके, अब ये जो ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड है ये कन्वर्ट हो जाता है अल्फा कीटोग्लूटारेट में, ठीक है, यहां पर क्या हो रहा है, अल्फा कीटोग्लूटारेट में जो है यहां पर कन्वर्जन हो रहा है, ठीक है। अब आप अगर देखोगे तो आपको क्या समझ में आ रहा है, यहां पर ऑक्सीडेटिव डिकार्बोक्सिलेशन हो गया, यानी कि हमारा CO2 जो है यहां पर बाहर निकल गया है, ठीक है, CO2 बाहर निकल गया। देखो ये किसके प्रेजेंस में हो रहा है, आइसोसाइट्रेट डिहाइड्रोजिनेस के प्रेजेंस में जो है यहां पर हो रहा है, यानी कि ये जो प्रोसेस है ये फालतू की दी गई है एक्चुअली, ये नहीं भी दिया होता तो भी चल जाता, ठीक है, तो भी चल जाता, क्योंकि आइसोसाइट्रेट डिहाइड्रोजिनेस के वजह से क्या हो रहा है, यहां पर हाइड्रोजन निकल रहा है, और यहां पर डीकार्बोक्सिलेशन के वजह से क्या हो रहा है, CO2 निकल रहा है, और ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन यानी कि हाइड्रोजन भी निकल रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड भी यहां पर निकल रहा है। समझ में आ रहा है? चलो कोई बात नहीं, दिया है तो पढ़ लेंगे। आइसोसाइट्रेट डिहाइड्रोजिनेस के प्रेजेंस में अल्फा कीटोग्लूटारेट यहां पर बन गया फ्रॉम the ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड या फिर आइसोसाइट्रेट से, ठीक है। आता बघा, आता जसं आपण इकडे बघितलं होतं की याच्यामध्ये काय होतं, कोएन्झाईम ए ऍड झालं होतं, कशामध्ये, ऍसिटिल ग्रुप आणि आपल्या तयार झाला होता ऍसिटिल कोएन्झाईम ए. त्याच प्रकारे अल्फा कीटोग्लूटारेट मधून एक हायड्रोजन परत रिमूव्ह केला जातो, समजताय, एक हायड्रोजन परत रिमूव्ह करा, एक कार्बन डायऑक्साइड परत रिमूव्ह करा। आपको समझ में आ रहा है, यहां पर एक हाइड्रोजन मैंने कम कर दिया, एक कार्बन डाइऑक्साइड कम कर दिया, तो आप देखो यहां पर 6 कार्बन का मॉलिक्यूल था साइट्रेट, इससे क्या हुआ कि यहां पर आपने देखा कि ये जो था हमारा पास ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड, ये भी हमारे पास 6 कार्बन का मॉलिक्यूल था, लेकिन यहां से जब CO2 निकला तो वो अब जो ये बना मेरे पास कौन सा बना, हाँ अल्फा कीटोग्लूटारेट बना, तो वो कितना होगा, 5 ही कार्बन का मॉलिक्यूल होगा। अब इस अल्फा कीटोग्लूटारेट से और एक CO2 बाहर निकल रहा हो, what does it mean कि यहां से और एक कार्बन का मॉलिक्यूल कम हो जाएगा, यानी कितना होगा, बस 4 ही कार्बन का मॉलिक्यूल बनेगा, वो हो जाएगा मेरा सक्सिनिल कोएंजाइम ए। वो क्या हो जाएगा, सक्सिनिल कोएंजाइम ए। क्यों कोएंजाइम है, क्योंकि यहां पर कोएंजाइम ए ऐड हो गया और यहीं से एक हाइड्रोजन भी मॉलिक्यूल ऐड हो गया। अब हाइड्रोजन मॉलिक्यूल निकल गया, what does it mean कि यहां पर एंजाइम ऐड होगा, कौन सा, डिहाइड्रोजिनेस। सब लोग ध्यान देना, अल्फा कीटोग्लूटारेट डिहाइड्रोजिनेस कॉम्प्लेक्स, ठीक है, और यहां से CO2 भी यहां पर निकल रहा है, समझ में आ रहा है।
यहां तक क्लियर है? अल्फा कीटोग्लूटारेट डिहाइड्रोजिनेस, डिहाइड्रोजिनेस जैसे ही बोल दिया तो यहां पर NADH2 तैयार हो गया। अब मेरे पास सक्सिनिल कोएंजाइम ए तैयार हो गया। अब सक्सिनिल एंजाइम कोएंजाइम ए जो है, सक्सिनिल कोएंजाइम ए जो है, यहां पर क्या होता है बेटा समझ लो, succinyl coenzyme A get convert into succinate, मतलब क्या, इसका कोएंजाइम ए वाला जो पार्ट है वो निकाल देंगे, कोएंजाइम ए वाला पार्ट जो है निकाल देगा। तो यहां पर देखो सक्सिनिल कोएंजाइम ए सिंथेटेज, मैंने यहां पर एंजाइम यूज कर लिया और यहां पर एक मॉलिक्यूल बनता है, वो जीडीपी जो होता है ग्वानोसिन डाइफॉस्फेट, एक फॉस्फेट मॉलिक्यूल ऐड होकर वो जीटीपी बना देता है और ये जो जीटीपी जो बनता है यही इक्विवेलेंट होता है एक एटीपी के साथ, समझ में आ रहा? वही इक्विवेलेंट होता है हमारे एटीपी के जैसे ही वो काम करता है हमारा कौन, जीटीपी, राइट, ओके। आता बघा सक्सिनिल कोएन्झाईम एचा कन्व्हर्जन झालाय सक्सिनेटमध्ये, ओके. आता सक्सिनेट मधून जर तुम्ही जर बघायला गेला तर सक्सिनेट मधून तुम्हाला एक हायड्रोजन बाहेर निघताना दिसतो. आता याच्यामध्ये हायड्रोजन ऍक्सेप्टर एक नव्याने एक हायड्रोजन ऍक्सेप्टर म्हणजे इलेक्ट्रॉन ऍक्सेप्टर आलाय. कोण इलेक्ट्रॉन कॅरियर आलाय? तो म्हणजे एफएडी, है ना, फ्लॅविन एडेनाइन डायन्यूक्लियोटाइड. ये क्या है हमारे पास न्यूक्लियर है, ठीक है, एनएडी है तो हमारे पास एफएडी. अब देखो एफएडी क्या करता है बेटा, सक्सीनेट जो है जब फ्यूमारेट में कन्वर्ट होता है तब यहां से हाइड्रोजन निकलता है और इस हाइड्रोजन को एक्सेप्ट कर कर FAD get convert into FADH2, FAD get convert into FADH2, okay. अब ये जो फ्यूमारेट है, फ्यूमारेट हाइड्रोजन सॉरी हमारा H2O एक्सेप्ट करके कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, मैलेट के अंदर, समझ में आ रहा है, वो कन्वर्ट हो जाता है सक्सीनेट. देखो FADH2 कहां पर तैयार हो रहा है, सक्सीनेट से फ्यूमारेट में तैयार हो रहा है. NADH2 कहां पर हो रहा है, आइसोसाइट्रेट से जब अल्फा कीटोग्लूटारेट बन रहा है या फिर आइसोसाइट्रेट से जब ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड बन रहा है तब एक NADH2 निकल रहा है, और वहीं पर अल्फा कीटोग्लूटारेट से सक्सिनिक कोएंजाइम बन रहा है तब यहां पर मेरा एक क्या बन रहा है, NADH2 बन रहा है. अब यहां पर आप देखोगे तो सक्सीनेट से जब फ्यूमारेट बन रहा है तब एक FADH2 बन रहा है, जो क्या है हमारा पास इलेक्ट्रॉन कैरियर है. और वहीं पर आप देखो जब फ्यूमारेट से मैलेट बना, ठीक है, हाइड्रोजन एक्सेप्ट हुआ फ्यूमारेट एंजाइम के प्रेजेंस में, और मैलेट से जब ऑक्सैलो एसीटेट बन गया, समझ में आ रहा है, ऑक्सैलो एसीटेट कितना बेटा, चार कार्बन का कंपाउंड, यहां पर एक कार्बन निकल गया, कहां पर, यहां पर एक कार्बन निकल गया, छह कार्बन में से एक कार्बन निकल गया, पांच बना, पांच में से और एक कार्बन निकल गया तो चार बना. सो अल्टीमेटली आप देखोगे तो सक्सीनेट, यहां पर देखो succinyl coenzyme A, succinate, fumarate, malate, यहां पर चारों के चारों क्या है, चार कार्बन वाले कंपाउंड है. अब जब मैलेट का कन्वर्जन हो रहा है ऑक्सैलो एसीटेट के अंदर in the presence of malate dehydrogenase, what does it mean कि यहां से फिर से एक मेरा NADH2 का मॉलिक्यूल बन गया है और फिर से मुझे जो है ऑक्सैलो एसीटेट मिल गया है, जो कि नेक्स्ट जो एसिटिल कोएंजाइम का मॉलिक्यूल आएगा उसके साथ कंबाइन होकर फिर से यह साइकिल चलाएगा. तो यहां पर सबसे पहले जो यहां पर यूज हुआ था मॉलिक्यूल ऑक्सैलो एसीटेट, वही आगे जाकर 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 फिर से वहीं पर बन रहा है. तो यहां पर यूज कौन सा हो रहा है, एसिटिल को, एसिटिल जो पार्ट है ना, एसिटिल कोएंजाइम ए का जो एसिटिल पार्ट है उसको पूरी तरीके से यहां पर तोड़ा जा रहा है. समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है? तो मेरे पास, मेरे पास अगर मैं बात कर रहा हूं टोटल जनरेशन कितना है यहां पर?
टोटल जनरेशन, टोटल जनरेशन कितना है? सबसे पहले मैं बात करता हूं टोटल जनरेशन के अंदर, तो मुझे क्या समझ में आता है कि मेरे पास FADH2 के मॉलिक्यूल कितने हुआ, FADH2 के मॉलिक्यूल कितने तैयार हुए, वो है मेरे पास यहां पर कितने, वो सिर्फ और सिर्फ यहां पर एक, एक, एक साइकिल में एक निकलता है, ठीक है ना, एक साइकिल में एक निकलता है। तो मेरे पास ये दो पायरुवेट के मॉलिक्यूल, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से दो पायरुवेट के मॉलिक्यूल आएंगे, तो मेरे पास कितने बन जाएंगे, वो बन जाएंगे टू FADH2 के मॉलिक्यूल बन जाएंगे, है ना। ओके, मेरे पास NADH2 के मॉलिक्यूल कितने बने, NADH2 के मॉलिक्यूल कितने बने, एक साइकिल में तीन मॉलिक्यूल बनते हैं, तो दो साइकिल में कितने बनेंगे, छह F A, सॉरी, NADH2 के मॉलिक्यूल यहां पर बन जाएंगे। सही बात है। मेरे पास जीटीपी कितनी बनी, मेरे पास जीटीपी कितनी बनी, ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट कितना बना, एक साइकिल में एक जीटीपी बनती है, ठीक है ना, एक साइकिल में एक जीटीपी बनती है, तो यहां पर दो साइकिल में कितने बनेंगे, दो जीटीपी यहां पर बन जाएंगे। सही से बात है भैया, कितने बन जाएंगे, दो जीटीपी के मॉलिक्यूल भी मुझे यहां पर मिल गए हैं। और CO2 के मॉलिक्यूल कितने तैयार हो रहे हैं मेरे लाडले, CO2 के मॉलिक्यूल कितने तैयार हो रहे हैं, देख यहां पर एक हो रहा है, यहां पर दो हो रहा है, ठीक है, मतलब दो, और ये दो बार साइकिल रन होगी, ये एक बार साइकिल और फिर से दो बार साइकिल, तो मेरे पास CO2 के मॉलिक्यूल कितने बनेंगे, CO2 के मॉलिक्यूल, CO2 के मॉलिक्यूल कितने बनेंगे, यहां पर फोर CO2 के मॉलिक्यूल मिल जाएंगे। समझ में आ रहा है, फोर CO2 के मॉलिक्यूल मुझे यहां पर मिल गए हैं। और इस तरह से जो है kreb cycle मेरी यहां पर बन गई। अब kreb cycle खत्म तो टाटा बाय बाय नहीं, यहां पर जो NADH2 और FADH2 बने हैं, इनका ही तो इस्तेमाल करना है आगे जाकर, इनका ही तो इस्तेमाल करना है आगे जाकर। और वो इस्तेमाल कहां पर होगा मेरे लाडले, समझ ले, वो हो जाएगा हमारे इस थर्ड स्टेप में electron transport chain reaction, right. कशामध्ये होणार, electron transport chain reaction मध्ये आपल्याला याचे यूज बघायला भेटेल। कशा प्रकारे यूज होतो आपल्याला माहिती आहे की NAD plus get convert into NADH plus H plus ion, मतलब क्या हो रहा है, वहां पर दो उसने प्रोटॉन एक्सेप्ट, प्रोटॉन मतलब क्या, हाइड्रोजन, NAD plus इसने दो हाइड्रोजन एक्सेप्ट किए, अब दो हाइड्रोजन एक्सेप्ट कर रहा है यानी कि प्रोटॉन एक्सेप्ट कर रहा है, तो उसको इलेक्ट्रॉन भी एक्सेप्ट करना पड़ेगा, तो उसके पास दो इलेक्ट्रॉन भी है, है ना, उसके पास दो इलेक्ट्रॉन भी है। अब वो जो दो इलेक्ट्रॉन है और दो प्रोटॉन है, उसी का इस्तेमाल कर कर हम एटीपी बनाएंगे in the process of electron transport chain reaction. समझ पा रहे? ट्रांसपोर्ट हो रहा है, मतलब इलेक्ट्रॉन एक जगह से दूसरे जगह पर कुछ ना कुछ तो भी उसकी ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है। और जब ये इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्टेशन होता है, उसी दौरान कुछ ना कुछ तो भी चीजें होती है जहां से क्या होता है, हमारे पास यहां पर जो है एटीपी बन जाती है। वो कैसी बनती है, क्या बनती है, चलो देखते हैं। तो ये जो है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम पढ़ने से पहले एक हम काम कर लेते हैं, थोड़ा सा क्यों ना हमारे पावर हाउस मतलब माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में पढ़ ले, ठीक है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा माइटोकॉन्ड्रिया का थोड़ा सा एक बार क्यों ना एक बार फेरी लगा दे भैया, है ना? कैसा है माइटोकॉन्ड्रिया, क्या है, बहुत दिनों से देखा नहीं है, क्या है कैसा नहीं है, तो कहां पर सारी चीजें होती है एक बार हम यहां पर ये प्रोसेस जान लेंगे, ठीक है। समझ लो, हमें ये चीज पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया की आउटर मेम्ब्रेन जो होती है वो कहती है बेटा एकदम स्मूथ होती है, वेयर एज इनर मेम्ब्रेन क्या होती है, इनर मेम्ब्रेन जो होती है एकदम यहां पर इस तरह से, इस तरह से एकदम फोल्डेड, किस तरह से तो भी यहां पर एक रिएक्शंस होती है, बराबर है। फोल्डेड यहां पर जो होती है वो इनर मेम्ब्रेन कैसी होती है बेटा, यहां पर फोल्डेड होती है, सही बात है। ऐसे बहुत सारे फोल्ड इसके ऊपर प्रेजेंट होते हैं। ओके, चलो अब इसी को पढ़ लेते हैं। So as we know that this is the inner membrane of mitochondria, right? So this one is the outer membrane, outer membrane, outer membrane, okay, हाँ, this one is the inner membrane, inner membrane, right. और यहीं पर आप अगर देखोगे तो इन दोनों के बीच में, आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन, इसके बीच में ये स्पेस है, ये वाली जो स्पेस दिख रही है आपको, ये वाली जो स्पेस दिख रही है, इस स्पेस को मैं कहूंगा इंटर मेम्ब्रेनस स्पेस, ठीक है। इसको मैं कहूंगा इंटर मेम्ब्रेनस या फिर इंटर मेम्ब्रेन स्पेस भी बोल सकते हो आप, ठीक है। इंटर मेम्ब्रेन स्पेस भी आप इसको बोल सकते हो, ठीक है। अब अभी तक आपको पता है कि glycolysis कहां पर हुआ, ये हमारा साइटोप्लाज्म है, तो glycolysis कहां पर हुआ, यहां पर हुआ glycolysis, सही बात है, ओके। उसके बाद यहां पर link रिएक्शन कहां पर हुआ, link रिएक्शन, link रिएक्शन हुआ अपने यहां पर किसके, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। चलो इसको भी नाम दे देता हूं मैं, इसको नाम दे देता हूं माइटोकॉन्ड्रियल, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, ठीक है। हाँ, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स के अंदर, इसके अंदर क्या हुआ, link रिएक्शन। अब link रिएक्शन होने के बाद इसके अंदर ही क्या हुआ बेटा, इसके अंदर ही हमारी kreb cycle भी हुई, इसके अंदर ही हमारी kreb cycle भी हुई माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स के ऊपर। अब इसके बाद जो हमारी थर्ड रिएक्शन थी, यानी कि फोर्थ रिएक्शन समझ लो, यहां पर वो होती है electron transport chain reaction. और ये electron transport chain reaction होती कहां पर है, ये होती है हमारे इस माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन के ऊपर, ये होती है माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन के ऊपर। और ये इनर मेम्ब्रेन के ऊपर यहां पर क्या हो रही है, यहां पर हो रही है, यहां पर हमारी फोर्थ स्टेप, फोर्थ स्टेप यानी क्या हो रहा है, ईटीसी, ईटीसी, ठीक है। अब ये माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन पर हो कैसे रही है, कैसे नहीं है, तो देखो मेरे पास क्या है कि जो glycolysis और kreb cycle के अंदर जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ने जो यहां पर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया था NAD plus और FAD plus, और उनसे जो बना था NADH2 और FADH2, जो उनके पास जो इलेक्ट्रॉन है, अब वो इलेक्ट्रॉन अपने पास नहीं रखते, वो किसी को दे देते हैं। अब किसी को दे देते हैं, इसका मतलब क्या कि कोई और भी तो चाहिए यहां पर इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्ट करने वाला, है ना। यहां पर कोई और भी तो चाहिए इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने वाला, और वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने वाले लोग यहां पर इस इनर मेम्ब्रेन के ऊपर बैठे होते हैं। वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने वाले लोग हमारे इस इनर मेम्ब्रेन के ऊपर बैठे होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया के ऊपर। और वो लोग है कौन? वो लोग ये हैं complex 1, complex 2, complex 3, complex 4 और complex 5। The most hectic topic of respiration ये है। इसके ऊपर ही दिमाग जो होता है पूरा काम करना बंद कर देता है बच्चों का, उनको कुछ समझ में नहीं आता कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, क्योंकि वहां पर अभी तक तो एक चेन के अंदर यहां पर सारी सारी रिएक्शन चलती है, लेकिन यहां पर अफरा तफरी है भैया, यहां पर अफरा तफरी है। वो कैसे है क्या है ये सारी चीजें समझ, समझ लेंगे, ठीक है। तो समझ लो मेरे प्यारे लाडलो, आपको क्या समझ में आता है कि जो NADH2 और जो FADH2 हुए थे, उस NADH2 और FADH2 का अभी यहां पर उनको फिर से उनके जो है कार्य से मुक्त किया जाएगा, है ना। त्यांच्यावर जो एवढा मोठा ओझा ठेवलेला होता हायड्रोजन आणि इलेक्ट्रॉनचा, त्यांच्याकडनं ते हायड्रोजन आणि इलेक्ट्रॉन परत घेऊन त्यांना त्याला काय केलं जातं, मुक्त केला जातील। तर कशा प्रकारे मुक्त केला जाईल, का केला जाईल, चला याच्यामध्ये बघूया, ठीक है। सो आप अगर देखोगे कि ये मैंने कहा था कि इनर मेम्ब्रेन के ऊपर क्या होता है, यहां पर ये कॉम्प्लेक्स लगे होते हैं। कॉम्प्लेक्स कितने हैं, 1 2 3 4 5, 5 कॉम्प्लेक्स है। समझ, बहुत इजी, बहुत इजी, 5 कॉम्प्लेक्स है। अब ये 5 कॉम्प्लेक्स के जो होते हैं वो कैसे अरेंज होते हैं ये देखो, सब लोग ध्यान देना कि मेरे पास आप अगर देखोगे तो ये माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स है, ये इनर माइटोकॉन्ड्रियल क्या है, ये है आ, हाँ ये क्या है, मेम्ब्रेन स्पेस है, ये इंटर मेम्ब्रेन स्पेस है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये क्या है आपको देखोगे तो ये क्या समझ में आता है, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस है, यहां पर मेम्ब्रेन हाँ स्पेस है, ये इनर मेम्ब्रेन है और यहां पर क्या होगी, आउटर मेम्ब्रेन। तो इनर मेम्ब्रेन के ऊपर ये कॉम्प्लेक्स लगे होते हैं, इनर मेम्ब्रेन के ऊपर ये कॉम्प्लेक्स लगे होते हैं। तो कॉम्प्लेक्स होते कैसे, सब लोग ध्यान देना, कॉम्प्लेक्स होते कैसे, देखो देखो देखो, सब लोग ध्यान देना, सब लोग ध्यान देना। ओके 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 ओके, समझ लो ये मेरे पास, अरे ये क्या ड्रॉ कर लिया भाई, हाँ हाँ नहीं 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 नहीं, समझ लो ये मेरे पास एक है, ठीक है लाइन, ये मेरे पास दूसरी लाइन है, समझ लो, ठीक है ओके। अब ये मेरे पास ये क्या है बेटा, ये जो है, अरे रे रे, हाँ, ये जो है मेरे पास तीसरी लाइन है, चौथी लाइन है। अब ये लाइन क्यों ड्रॉ कर रहा हूं, कोई है इसके पीछे का लॉजिक? बहुत बढ़िया लॉजिक है भैया, सब लोग ध्यान देना। ये क्या है बेटा, इनर मेम्ब्रेन, ये क्या है, इनर मेम्ब्रेन, समझ में आ रहा है, ये क्या है, इनर मेम्ब्रेन। ओके चलो बहुत बढ़िया, ओके। ये क्या हो जाएगी बेटा, आउटर मेम्ब्रेन, ये क्या हो जाएगी, आउटर मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन, ये क्या हो जाएगी, आउटर मेम्ब्रेन। और ये क्या होगा यहां पर, ये क्या होगा, आ, यहां पर क्या होगा, अरे इसको मैंने, मैं कैसे भूल गया भाई, हाँ इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, सॉरी इंटर मेम्ब्रेनस या फिर इंटर मेम्ब्रेन स्पेस भी आप इसको कह सकते हो, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस भी आप इसको कह सकते हो। चलो समझ में आ गया, ये इनर मेम्ब्रेन, ये आउटर मेम्ब्रेन, ये क्या है बेटा, फोल्डेड है, ये क्या है, स्ट्रेट है, और इसके बीच में जो गैप है इंटर मेम्ब्रेन स्पेस। हमें इतनी बात समझ में आ गई है। अब क्या होता है कि अब इसके ऊपर बेटा कॉम्प्लेक्स लगे होते, अब इसके ऊपर कॉम्प्लेक्स लगे होते, ठीक है। तो हमें पता है कि हमारे पास यहां तक अभी तक NADH2 तैयार हुआ था, ठीक है। अब सब लोग ध्यान देना कि सबसे पहले यहां पर कॉम्प्लेक्स वन होता है, ठीक है, समझ में आ रहा है, ओके। अब देखो कॉम्प्लेक्स वन के अंदर क्या होता है कि हमें पता है कि हमारे पास यहां पर क्या यूज हुआ था, यहां पर हमारे पास NADH2 थे, ठीक है, टू NADH2, अरे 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 एक मिनट, हाँ यहां पर क्या था मेरे पास, NADH2 था, NADH2, ठीक है। NADH2 से जो है यहां पर इलेक्ट्रॉन अगर दे दिया, इलेक्ट्रॉन अगर दे दिया तो आपको पता है अगर इलेक्ट्रॉन देगा, दो इलेक्ट्रॉन इसके पास है, दो इलेक्ट्रॉन दे देगा तो दो हाइड्रोजन भी तो निकल जाएंगे, तो इसके पास ये रह जाएगा क्या, यहां पर NAD plus में ये कन्वर्ट हो जाएगा और यही NAD plus आगे जाकर और बहुत सारे इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेगा। अब समझ ले, यहां पर इस NADH2 ने जो इलेक्ट्रॉन दिया है वो इलेक्ट्रॉन जाएगा किसके पास, वो इलेक्ट्रॉन जाएगा किसके पास, वो इलेक्ट्रॉन जाएगा, ये होता है हमारा कॉम्प्लेक्स ए, सॉरी कॉम्प्लेक्स वन। और कॉम्प्लेक्स वन को आप अगर देखोगे, कॉम्प्लेक्स वन को आप देखोगे तो इसको कहा जाता है NADH डिहाइड्रोजिनेस। डिहाइड्रोजिनेस क्यों, डिहाइड्रोजिनेस क्यों, क्योंकि NADH2 से हमने हाइड्रोजन को रिमूव कर दिया तो ये क्या बन जाएगा, NAD plus. इसके लिए मैं इसको कहूंगा NADH डिहाइड्रोजिनेस, राइट। अब NADH डिहाइड्रोजिनेस के अंदर आप अगर देखोगे तो इसके अंदर मुझे दो इलेक्ट्रॉन कैरियर देखने को मिलते हैं। एक होता है यहां पर FMN, FMN मतलब क्या होता है, फ्लेविन मोनोन्यूक्लियोटाइड, मोनोन्यूक्लियोटाइड, इसका नाम है फ्लेविन मोनोन्यूक्लियोटाइड, समझ में आ रहा है, फ्लेविन मोनोन्यूक्लियोटाइड। और आप अगर देखोगे तो कॉम्प्लेक्स वन, कॉम्प्लेक्स टू और कॉम्प्लेक्स थ्री के अंदर मुझे जो FeS होता है, आयरन सल्फर है ना, आयरन सल्फर जो होता है ये भी इलेक्ट्रॉन कैरियर होता है, क्योंकि ये अपने क्या होते हैं, ये मतलब, अ, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके ये छोड़ सकते हैं, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके अपना फॉर्म चेंज कर लिया, फिर से इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया और अपने ओरिजिनल फॉर्म में आ गए। तो देखो आपको अगर देखोगे तो कॉम्प्लेक्स वन के अंदर मुझे दो इलेक्ट्रॉन कैरियर देखने को मिल रहे हैं, दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर देखने को मिल रहे हैं, वो कौन सा है, FMN और FeS। तो कैसे अरेंज होते हैं, सब लोग ध्यान देना कि समझ लो मेरे पास यहां पर होता है FMN, FMN, ठीक है। FMN क्या करता है बेटा, इस NADH2 से जो हमारा यहां पर इलेक्ट्रॉन मिला था वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लेता है, ओके। अब FMN क्या कर देता है, अपना इलेक्ट्रॉन पास कर देता है FeS के पास। किसके पास पास कर देता है, FeS के पास पास कर दिया है, समझ में आ रहा है, FeS के पास पास कर दिया, ओके। अब देखो यहां पर इलेक्ट्रॉन तो पास हो गया, यहां पर इलेक्ट्रॉन तो पास हो गया, लेकिन यहां से जो हमारा हाइड्रोजन था, हाइड्रोजन जो है ये सीधा का सीधा कहां पर चला जाता है, हमारे इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में चला जाता है। तो यहां पर क्या बच गया, यहां पर जो है, यहां पर हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल बच गए।
यहां पर क्या आ गया, हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल आ गया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन अगर आ गया तो हाइड्रोजन जो है इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में आ जाता है। ओके, अब हमें पता है कि जैसे हमारे पास एफई, मतलब ये क्या है, कॉम्प्लेक्स वन है, ठीक है। इसको मैं नाम दे देता हूं, कैसे नाम दूं, कौन सा नाम दूं, कौन सा यहां पर कलर यूज करूं, चलो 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 चलो, एक मिनट एक मिनट, हाँ चलो, इसको मैं नाम दे देता हूं कॉम्प्लेक्स वन, इसको मैं नाम दे देता हूं कॉम्प्लेक्स वन, समझ में आ रहा है, कॉम्प्लेक्स वन। ओके, अब इसके बाद हमें पता है कि NADH2 है, लेकिन हमारे पास FADH2 भी है, सही बात है। इसके बाद हमें पता है कि हमारे पास FADH2 भी है, तो समझ ले यहां पर जो होता है हमारे पास यहां पर कॉम्प्लेक्स टू होता है। यहां पर हमारे पास क्या होगा, यह होगा कॉम्प्लेक्स टू, यह होगा कॉम्प्लेक्स टू, कॉम्प्लेक्स टू, ये हमारे पास है कॉम्प्लेक्स टू। अब कॉम्प्लेक्स टू के अंदर क्या होता है कि जैसे यहां पर हमने ये देखा था, जैसे हमने यहां पर ये देखा था, क्या देखा था कि कॉम्प्लेक्स वन में जो NADH2 जो है वो अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है, और कॉम्प्लेक्स टू में जो है, कॉम्प्लेक्स टू में कौन दे देता है, हमारा FADH2 जो है, FADH2, FADH2, ये अपना इलेक्ट्रॉन देकर क्या बन जाता है, FAD प्लस में यहां पर ये कन्वर्ट हो जाएगा, सही बात है। और यहां से जो इलेक्ट्रॉन आएगा वो, और यहां पर हाइड्रोजन क्या हो जाएगा, यहां पर हाइड्रोजन आ गया, सही बात है। अब आप अगर देखोगे तो कॉम्प्लेक्स टू के अंदर, कॉम्प्लेक्स टू के अंदर आपको बहुत सारे इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर दिखते हैं, इलेक्ट्रॉन कैरियर दिखते हैं। जैसे देखो यहां पर आप अगर देखोगे तो कॉम्प्लेक्स टू के अंदर आप देखो सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेस कहा जाता है। क्यों सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेस कहा गया है, इसको FADH2 डिहाइड्रोजिनेस क्यों नहीं कहा गया है, सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेस क्यों नहीं, क्यों कहा गया है? तो आप अगर देखोगे, देखो FADH2 बन कहां पे रहा है, सक्सीनेट से हमारा फ्यूमेरेट जब हो रहा है तब यहां पर सक्सीनेट से हमारा जब फ्यूमेरेट हो रहा है तब FADH2 बन रहा है। That's why the complex two name as a succinate dehydrogenase. क्या होता है, सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेस। अब इसके अंदर भी इलेक्ट्रॉन कैरियर होते हैं, वो कौन से होते हैं, वो होता है यहां पर FAD, यहां पर FMN था, FAD मतलब क्या होता है, फ्लेविन एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड, डाइन्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड, समझ में आ रहा है, फ्लेविन एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड, समझ में आ रहा है, फ्लेविन एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड। और FES तो होगा ही होगा, तो चलो क्यों ना इसको भी हम ड्रॉ कर ले। तो सबसे पहले जो FADH2 से जो इलेक्ट्रॉन आएगा वो कौन लेगा, वो लेगा हमारा सबसे पहले FAD। कौन लेगा, FAD। FAD से किसके तरफ जाएगा, वो जाएगा FES के तरफ। किसके तरफ जाएगा, FES के तरफ। समझ में आ गया, FAD से FES के तरफ चला जाएगा। यहां तक बात क्लियर है। अब इन दोनों के बीच का बंदर कोई तो भी है भैया, यहां पर इन दोनों के बीच का बंदर भी कोई तो भी है, वो है हमारा कॉम्प्लेक्स थ्री, वो है हमारा यहां पर आ जाता है, वो हो जाता है, अरे रे रे एक मिनट रुक जाओ, हम्म, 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 हाँ वो हो जाता है हमारा कॉम्प्लेक्स थ्री, समझ लेना यहां पर है हमारा कॉम्प्लेक्स थ्री।
ये है हमारा कॉम्प्लेक्स, समझ में आ रहा, ये है हमारे पास कॉम्प्लेक्स थ्री। यहां तक क्लियर है। अब देखो कॉम्प्लेक्स थ्री के अंदर क्या होता है कि कॉम्प्लेक्स वन से जो इलेक्ट्रॉन आएगा, कॉम्प्लेक्स टू से जो इलेक्ट्रॉन आएगा, वो इलेक्ट्रॉन इसके पास जाता है। यानी कि इसका मतलब क्या होगा कि ऑब्वियस है कि कॉम्प्लेक्स वन और कॉम्प्लेक्स टू के बीच में क्या होना चाहिए, कॉम्प्लेक्स थ्री होना चाहिए। इतनी बात समझ में आ गई क्या हो रहा है यहां पर? कॉम्प्लेक्स वन से अब एफईएस ने तो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिया है, अब ये भी आगे कैरी फॉरवर्ड करता है। अब भेजता किसको है, ये भेजता है कॉम्प्लेक्स थ्री को। और यहां पर भी एपीएस, एफएडी से एफईएस ने क्या कर लिया, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिया। अब ये आगे कहां पर भेजेगा, ये भी भेज देता है कॉम्प्लेक्स थ्री को। अब कॉम्प्लेक्स थ्री के अंदर आप अगर देखोगे तो आपको क्या समझ में आता है, कॉम्प्लेक्स थ्री के अंदर आपको यहां पर साइटोक्रोम बी सी वन कॉम्प्लेक्स इसको नाम दिया जाता है, साइटो कॉम्प्लेक्स थ्री को ही नाम दिया जाता है साइटोक्रोम बी सी वन। तो यहां पर आपने जैसे photosynthesis के अंदर साइटोक्रोम होता है वैसे यहां पर तो देखो यहां पर क्या होता है, यहां पर कुछ ना इलेक्ट्रॉन का क्या होता है बेटा, एक्सेप्टर होते हैं, जैसे कि साइटोक्रोम बी। अब उसके बाद क्या होता है, इसके बाद एफ ई एस होता है। अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद होता है साइटोक्रोम सी वन। यहां पर क्या होता है, साइटोक्रोम सी वन। तो यहां पर क्या होता है, आप अगर देखोगे तो यहां से एफईएस कॉम्प्लेक्स वन से जो एफईएस का इलेक्ट्रॉन है वो चला जाता है साइटोक्रोम बी के पास, कॉम्प्लेक्स टू का जो एफईएस का इलेक्ट्रॉन है वो चला जाता है साइटोक्रोम बी के पास। तो क्या ऐसे ही चला जाएगा? तो क्या ऐसे ही चला जाएगा? नहीं चला जाएगा भैया, इसके बीच में बीच का बंदर होना चाहिए। वो बीच का बंदर होता कौन है, देखो सब लोग ध्यान देना, यहां पर होता है, यहां पर क्या कहेंगे, हां यहां पर होता है यू क्यू। और देखो हमारे पास आप अगर देखोगे तो यू क्यू का मतलब क्या होता है, यूबीक्विनॉल, यूबीक्विनॉन, ठीक है, ये क्या होता है, यूबीक्विनॉन। ओ एन ई मतलब क्या हो जाएगा, कीटोन ग्रुप, ठीक है। अब ये क्या कर देता है बेटा, यहां पर इसका क्या हो जाता है, आ, क्या हो जाएगा यहां पर रिडक्शन हो जाएगा। तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, यू क्यू एच टू, यानी कि ये कन्वर्ट हो जाएगा यूबी क्विनॉल, नॉल मतलब किसमें, अल्कोहल में। यहां पर आपको ओएल दिख रहा है, है ना, यूबीक्विनॉल। ओ देखो, अब देखो ये यूक्यू जो होता है वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है किससे, हमारे एपीएस से, और ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, हमारे यू क्यू एच टू में कन्वर्ट जो हो यहां पर कन्वर्ट हो जाता है। अब ये यू क्यू एच टू क्या कर देता है, ये हमारा इलेक्ट्रॉन दे देता है साइटोक्रोम बी को, ठीक है, किसमें कन्वर्ट कर, ये किसको दे देगा, साइटोक्रोम बी को दे देगा। वैसे ही एपीएस भी क्या कर देता है, एपीएस भी जो है, एपीएस भी जो है अपना इलेक्ट्रॉन दे देगा किसको, हमारा यूबीक्विनॉल को, ठीक है। और यूबीक्विनॉल हमारा जो कन्वर्ट हो जाएगा वो किसमें हो जाएगा, यूबीक्विनॉल, सॉरी यूबीक्विनॉन कन्वर्ट हो जाएगा यूबीक्विनॉल में, और ये भी जो है हमारा किसको दे देगा, इलेक्ट्रॉन साइटोक्रोम बी को दे देगा। समझ में आ रहा है, किसको दे देगा, साइटोक्रोम बी को जो है यही अपना इलेक्ट्रॉन दे देगा। अब साइटोक्रोम बी के पास इलेक्ट्रॉन आ गया, साइटोक्रोम बी क्या करेगा, हा साइटोक्रोम बी जो आहे आपला इलेक्ट्रॉन देणार एफईएस कडे, आणि एफईएस चा इलेक्ट्रॉन जाणार साइटोक्रोम सी वन कडे। कोणाकडे जाणार, साइटोक्रोम सी वन कडे। लक्ष द्या।
सर्वात आधी आहे कॉम्प्लेक्स वन. कॉम्प्लेक्स वन वर काय होतो? एनएडीएच टू आपला इलेक्ट्रॉन देतो कुणाकडे? एफ एम एनकडे. आणि NADH two get convert into NAD plus, right? F M N accept the electron from the NAD plus. आता NAD, NAD plus, NADH2 कडून जो इलेक्ट्रॉन ऍक्सेप्ट केला, एफ एम एन कुणाला पाठवतो? एफईएस, आयरन सल्फरकडे, कॉम्प्लेक्सकडे पाठवतो, राईट? आता हा आयरन सल्फर जो आहे आपला जो इलेक्ट्रॉन आहे, हा इलेक्ट्रॉन कोणाला देणार? हा देणार आपला युबिक्विनॉनकडे, बरोबर आहे? क्विटोन कंपाऊंड आहे, युबिक्विनॉनकडे द्या. युबिक्विनॉन काय करणार? ह्या इलेक्ट्रॉनला ऍक्सेप्ट करून कशामध्ये कन्वर्ट होणार? युबिक्विनॉलमध्ये कन्वर्ट होणार, बरोबर आहे? हायड्रोजन ऍड होता म्हणजे रिडक्शन, राईट? युबिक्विनॉलमध्ये ऍड झाला. युबिक्विनॉल जो आहे हा जो आपला काय, आता बघा तुम्हाला कुठे दिसताय की हा इंटर मेम्ब्रेन स्पेसमध्ये सर्व गोष्टी सुरू आहेत, ठीक आहे. हा, अं, नाही, इनर मेम्ब्रेनच्या याच्यावर आहे सुरू आहे, इंटर मेम्ब्रेन नाही, इनर मेम्ब्रेन. ओके, सो युबिक्विनॉल जो आहे तो काय करणार? इलेक्ट्रॉन ऍक्सेप्ट करताय. इलेक्ट्रॉन कुणाकडनं? युबिक्विनॉल, अं, सॉरी, युबिक्विनॉन जे when accept the electron get convert into ubiquinol, and then ubiquinol जो आहे तो कुणाला आपला इलेक्ट्रॉन देत आहे? तो देत आहे सायटोक्रोम बी कडे. आता सायटोक्रोम बी नी जो आहे इलेक्ट्रॉन ऍक्सेप्ट केला तो कुणाकडे देणार? एफईएसकडे. आणि एफईएसकडून कुणाकडे देणार? सायटोक्रोम सी वनकडे देणार. त्याच प्रकारे कॉम्प्लेक्स टू पण काय करताय? एफएडीएच टू करून, करून काय घेताय? इलेक्ट्रॉन घेताय. आणि एफएडीएच टू करून इलेक्ट्रॉन घेतल्यानंतर तो कुणाकडे जाणार? एफईएसकडे. एफईएस काय करणार? आपला इलेक्ट्रॉन देणार युबिक्विनॉनकडे आणि इलेक्ट्रॉन ऍक्सेप्ट करून ubiquinone get convert into ubiquinol, right? युबिक्विनॉलमध्ये कन्वर्ट झाला यू, यू क्यू एच टू मध्ये. आणि हा पण काय करणार? आपल्या सायटोक्रोम बी कडे जो आहे काय देणार याच्यामध्ये? इलेक्ट्रॉन देऊन देणार. आता सायटोक्रोम बी कडून काय झाला? हा गेला एफईएसकडे, बरोबर आहे? हा कुठे गेला? एफईएसकडे. आणि एफईएसकडून कुठे गेला? सायटोक्रोम सी वनकडे गेला. एफईएसकडे कुठून गेला? सायटोक्रोम सी वनकडे. आता बघा, आता माझ्यापाशी याच्यामध्ये इथे थर्ड कॉम्प्लेक्स, याच्यामध्ये फोर्थ कॉम्प्लेक्स तयार होता. लक्ष द्या, माझ्यापाशी जो आहे याच्यामध्ये एक फोर्थ कॉम्प्लेक्स तयार होता, ठीक आहे. याचं नाव काय? कॉम्प्लेक्स फोर. याचं नाव काय? कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स फोर. हा काय माझ्यापाशी कॉम्प्लेक्स फोर आहे. आता कॉम्प्लेक्स फोरमध्ये पण जर तुम्ही जर बघायला गेला, कॉम्प्लेक्स फोरमध्ये पण तुम्हाला इलेक्ट्रॉनचा मुवमेंट होताना दिसतो from the electron, uh, acceptor, electron carrier, that is the CUA, cytochrome A, cytochrome A three आणि सायटोक्रोम बी सी. म्हणून याला काय म्हणतो आपण? सायटोक्रोम. याला आपण दुसरा नाव पण देऊ शकतो. याला काय म्हणतात? काय म्हणतो आपला? अं, cytochrome, cytochrome A A three, A A three complex. यालाच काय म्हणतो? Cytochrome A A three complex पण यालाच बोलला जातो. ए ए थ्री कॉम्प्लेक्स बोलला जातो, याला दुसरा नाव आहे. का बरं? कारण याच्यामध्ये पण मला काय बघायला भेटतं, याच्यामध्ये पण मला सायटोक्रोम जे आहेत हे इलेक्ट्रॉन ऍक्सेप्टर बघायला भेटतात. आता ते कशा प्रकारे असतात, कशा प्रकारे असतात लक्ष द्या, लक्ष द्या, कशा प्रकारे असतात बघा. तुम्ही जर बघायला गेला तर अशा प्रकारे याच्यामध्ये अरेंज झालेले आहेत. लक्ष द्या कशा प्रकारे असतात, ठीक आहे. हम्म. कुठे गेला? ओके, हा बघा याच्यामध्ये काय असतं की अशा प्रकारे जो आहे बघा सायटोक्रोम, सायटोक्रोम ए असते, ठीक आहे. हा काय करतो इकडे बघा, आता कॉपर, कॉपर ए, अरे एक मिनिट, आपल्यापाशी एक इलेक्ट्रॉन, अ, कॅरियर असतो, तो कोणा कोणता? कॉपर, कॉपर ए असतो. हा कॉपर ए, त्यानंतर काय असतं? सायटोक्रोम ए, काय असतं याच्यामध्ये? ए असतं. आणि त्यानंतर सायटोक्रोम ए थ्री असतं आणि त्यानंतर कॉपर बी हा आपल्या भाषे काय असतं याच्यामध्ये? हा बघा, लक्ष द्या, लक्ष द्या, लक्ष द्या. आता मला काय करायचं आहे की कॉम्प्लेक्स थ्री कडनं जो इलेक्ट्रॉन निघलाय, कॉम्प्लेक्स थ्री मध्ये जो इलेक्ट्रॉन गेलाय त्या कॉम्प्लेक्स थ्रीचा इलेक्ट्रॉन मला कुठे आणायचा आहे? कॉम्प्लेक्स फोरकडे घेऊन यायचा. कुठे घेऊन यायचा आहे? कॉम्प्लेक्स फोरकडे घेऊन यायचा. पण हा येणार कसं? हा येणार कसं? आता कसं येणार? लक्ष द्या की याच्यापाशी, याच्यापाशी एक इलेक्ट्रॉन कॅरियर असतो. लक्ष द्या, तुम्ही जर बघायला गेला तर तुम्हाला काय समजतंय? तुम्हाला काय समजतंय की इथे जो असतो एक इलेक्ट्रॉन कॅरियर असतो. समजला? याच्यामध्ये हा समजा हा इलेक्ट्रॉन कॅरियर आहे. हा काय? इलेक्ट्रॉन कॅरियर. लक्ष द्या, हा काय माझ्यापाशी एक इलेक्ट्रॉन कॅरियर आहे. समजतंय? ओके. आता हा जो इलेक्ट्रॉन कॅरियर आहे याला म्हणतो मी याच्यामध्ये काय? सायटोक्रोम सी. याला नाव काय? सायटोक्रोम, सायटोक्रोम, अरे रे रे, एवढं मोठं लिहिणार कसं होणार मग? यालाच म्हणतो मी सायटोक्रोम सी. याचं नाव काय? सायटोक्रोम सी याचं नाव आहे. आता हा सायटोक्रोम सी याच्यापाशी एक ॲबिलिटी आहे की हा काय करू शकतो? मोबाईल इलेक्ट्रॉन कॅरियर आहे. मोबाईल म्हणजे काय? आपली जागा इथून चेंज करू शकतो. आपली जागा हा इथून चेंज करू शकतो. म्हणजे काय की समज जर गेला आपल्याला तर आपल्याला काय समजणार की हा जो आहे इलेक्ट्रॉन घेऊन जो आहे हा इकडे येणार. समजताय तुम्हाला? काय समजत आहे की सायटोक्रोम बी कडे आला, सायटोक्रोम बी कडून सायक्रो, अ, सॉरी एफईएसकडे आला, एफईएसकडून कुठे आला? सायटोक्रोम सी कडे, सी वनकडे आला. आता सायटोक्रोम सी वनकडून जो आपला इलेक्ट्रॉन आहे तो इलेक्ट्रॉन कुणाकडे जाणार? तो इलेक्ट्रॉन जाणार आपल्या सायटोक्रोम सी कडे, जो काय आपला इले-, मोबाईल इलेक्ट्रॉन कॅरियर. मोबाईल म्हणजे काय? मोबाईल म्हणजे काय? इकडे तिकडे पसरणार, इकडे तिकडे घेऊन जाणार, राईट. सो आता समजा सायटोक्रोम सी वन नी आपला इलेक्ट्रॉन दिला सायटोक्रोम सी कडे. आता हा काय करतो? हा जो आपला इलेक्ट्रॉन आहे, हा जो इलेक्ट्रॉन आहे हा अशा प्रकारे घेऊन येतो आणि अशा प्रकारे घेऊन हा कोणाला देणार? हा येऊन अटॅच होणार कोणाला? आपल्या कॉम्प्लेक्स फोरला. कुठे अटॅच होऊन होणार? कॉम्प्लेक्स फोरला येऊन अटॅच होणार. कॉम्प्लेक्स फोरला येऊन अटॅच झाल्यामुळे काय झाणार की इथला जो इलेक्ट्रॉन आहे तो कुणाकडे पास होणार? सी यू ए कडे पास होणार. कॉपर, कॉपर ए जो असतो आपला त्यामध्ये, कॉपर ए मधला त्याच्यामध्ये, ठीक आहे, हा <clears throat> कॉपर सेंटर ए, ठीक आहे, या कॉपर सेंटर ए कडे जो आहे आपलं काय करणार? इलेक्ट्रॉन कॅरी होणार. तर लक्ष द्या, आपल्याला काय समजताय की अशा प्रकारे या ठिकाणी पण काय तर होणार, हा जो आहे ट्रॅव्हल करत करत कुठं आला? हा समजा इथपर्यंत आला आणि याने इलेक्ट्रॉन घेऊन आला कोणाकडून? कॉम्प्लेक्स थ्री कडून, बरोबर आहे. ओके, समजा हा कुठला आपल्या याचं नाव काय बोललो होतं आपण? याचं नाव काय बोललो होतो? अरे यार याच्यामध्ये लिहितच येणार नाही. याचं नाव काय बोललो होतो? सायटोक्रोम सी, सायटोक्रोम सी याचं नाव आहे. ओके, आता या सायटोक्रोम सी नी काय केलं? आपला इलेक्ट्रॉन कोणाला दिला? कॉपर सेंटर ए कडे दिला. ओके, आता कॉपर सेंटर ए काय करणार? आपलं काय करणार? इलेक्ट्रॉन घेणार आणि तो कोणाकडे पाठवणार? सायटोक्रोम ए कडे. सायटोक्रोम ए कडून कुठे जाणार? सायटोक्रोम ए थ्री कडे. आणि सायटोक्रोम ए थ्री कडून कुठे जाणार? साय-, कॉपर, अ, सेंटर बी कडे जाणार. आता कॉपर सेंटर बी समजत आहे?
कॉपर सेंटर बी कडचा जो इलेक्ट्रॉन आहे, कॉपर सेंटर बी कडचा जो इलेक्ट्रॉन आहे तो इलेक्ट्रॉन कुठून आता कोण ऍक्सेप्ट करणार, तर तो इलेक्ट्रॉन ऍक्सेप्ट करण्यासाठी निधड्या छातीने येतो तो म्हणजे कोण, आपला वॉटरचा मॉलिक्यूल, म्हणजेच काय, सॉरी वॉटर नाही, आपला ऑक्सिजनचा molecule. So half O2 molecule will accept the electron from the copper center B, from the copper center B and ultimately इससे क्या तैयार होगा, H2O यहां पर तैयार हो जाएगा. इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है कौन, आपला ऑक्सिजन. सो अल्टीमेटली त्याच्यावर जर निगेटिव्ह चार्ज आला तर प्रोटॉन ऍक्सेप्ट करून तो काय होणार, म्हणजे हायड्रोजन ऍक्सेप्ट करून काय होणार तो, याच्यामध्ये आपला H2O तयार, म्हणजे वॉटर तयार झाला. आणि याच वॉटरला मी म्हणतो मेटॅबॉलिक वॉटर, मेटॅबॉलिक वॉटर, यालाच काय म्हणतो मी, मेटॅबॉलिक वॉटर म्हणून नाव देतो. समजताय, यालाच काय म्हणतो, मेटॅबॉलिक वॉटर म्हणून मी याचं नाव दिलेलं आहे, राईट. आता बघा तुम्हाला काय समजताय की सर्वच्या सर्व जे हायड्रोजन ॲटम्स आहेत, सर्वच्या सर्व जे हायड्रोजन आयन्स आहेत ते कुठे ट्रान्सफर होत आहेत रे, ते इकडे या सायटोप्लाझममध्ये, सायटोप्लाझम नाही सॉरी, इंटरमेम्ब्रेनस स्पेसमध्ये पाठवल्या जातात. मग मला सांगा इकडे आपला आता हायड्रोजनची कमी झाली की नाही, हायड्रोजन आयनची कमी झाली की नहीं, सही बात है. यहाँ पर जब NADH2, FADH2 जब यहाँ पर electron transport कर रहे थे, वो पूरे के पूरे कहां पर ट्रांसफर हो रहे थे, ये इलेक्ट्रॉन तो ट्रांसफर होते, लेकिन जो हमारा, अ, हाइड्रोजन था वो हाइड्रोजन कहां पर जा रहा था, इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में जा रहा था. अब यहां पर आप अगर देखोगे तो इंबैलेंस क्रिएट हो गया. यहां पर हाइड्रोजन यूज कर रहा हूं मैं कहां पर, O2 में. अब माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स का अगर हाइड्रोजन यूज कर रहा हूं मैं यहां पर O2 formation में, और यहां पर अगर आप, आप यहां पर देखोगे तो यहां पर पूरे के पूरे हाइड्रोजन का अमाउंट बहुत ज्यादा कम हो गया. अब कम हो गया है, यहां पर हाइड्रोजन का अमाउंट बहुत ज्यादा है, हाइड्रोजन आयंस का अमाउंट ज्यादा है, तो मैं क्या करूंगा, इन हाइड्रोजन आयंस को यहां पर अंदर की तरफ भेजूंगा, हाइड्रोजन आयंस को ये चैनल के थ्रू अंदर भेजूंगा. तो यहां पर एक कॉम्प्लेक्स होता है इस तरह से, सब लोग ध्यान देना, यहां पर एक कॉम्प्लेक्स होता है इस तरह से, एक कॉम्प्लेक्स होता है इस तरह से, ठीक है, और ये इस तरह से कुछ तो भी कॉम्प्लेक्स होता है, समझ में आ रहा है, ये कॉम्प्लेक्स होता है कुछ तो भी इस तरह से, ये इस तरह से एक कॉम्प्लेक्स यहां पर तैयार हो जाता है. ये है हमारे पास कॉम्प्लेक्स 4, ये है हमारे पास कॉम्प्लेक्स 4. और कॉम्प्लेक्स 4 के अंदर आप अगर देखोगे तो आपको यहां पर इलेक्ट्रॉन कैरियर नहीं दिखेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो यहां पर एंड हो गया है, इलेक्ट्रॉन को किसने एक्सेप्ट कर लिया, ऑक्सीजन को एक्सेप्ट कर लिया. अब मैं यहां पर क्या करता हूं, मैं यहां पर हाइड्रोजन की मूवमेंट करता हूं, तो इसको मैं कहता हूं F0 और इसको मैं कहता हूं F1 पार्टिकल. समझ में आ रहा है, इसको F0 इसको F1 पार्टिकल, समझ में आ रहा है. तो यहां पर क्या होगा कि यहां पर जो हाइड्रोजन है हमारे पास, ये हाइड्रोजन यहां से मूव, मूव करेंगे, ठीक है, ये हाइड्रोजन जो है यहां से मूवमेंट करेंगे, और जब ये यहां से मूवमेंट करते हैं और जब हेड वाले, ये है टेल रीजन, ये वाला हेड रीजन, ठीक है, अब जब हेड वाले रीजन से बहुत जोर से जब हाइड्रोजन मूवमेंट करते हैं तब इसका जो है कन्वर्जन हो जाता है, इसका जो है ना कॉन्फ़िगरेशन चेंज होता है. कॉन्फ़िगरेशन चेंज होने के वजह से यहां पर, यहां पर हमारे पास जो यहां पर एडीपी प्लस आईपी जो है वो सीधा का सीधा कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, ये एटीपी के अंदर कन्वर्ट हो जाता है और इस जगह पर हमारा एटीपी बन जाता है और इस जगह पर मेरा एटीपी बन जाता है। कैसे बनेगा? जब यहां पर हाइड्रोजन आयंस का मैं मॉलिक्यूल का मैं जब यहां पर शिपमेंट करूंगा, जब मूवमेंट करूंगा, फास्ट मूवमेंट के वजह से इसका जो हेड है, इस हेड मतलब F1 particle का जो है यहां पर मूवमेंट चेंज, मतलब क्या होगा, कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो जाएगा और इसके वजह से जो क्लोज क्लोज में एडीपी और आईपी है वो मिलकर क्या बन जाएगा, एटीपी यहां पर बन जाएगा। और इसी एटीपी को मैंने ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन में यहां पर कहा गया था। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? Is it clear? ठीक है, तो आप अगर देखोगे तो इस तरह से जो था हमारा यहां पर देखने को मिलता है। तो यहां पर आप देखो क्या समझ में आ रहा है कि देखो हमारे पास कॉम्प्लेक्स वन है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स वन है, समझ में आ रहा है, <clears throat> कॉम्प्लेक्स वन है, यहां पर क्या है, complex three, complex two, complex four और कॉम्प्लेक्स फाइव। तो कॉम्प्लेक्स फाइव में आप जगह F zero F one particle है, ठीक है, और यहां पर एटीपी सिंथेस, तो एडीपी प्लस से क्या हो रहा है, यहां पर एटीपी यहां पर बन रहा है। सब लोग ध्यान देना। देखो एनएडीएच2 आया किसके पास, एफएमएन के पास। एफएमएन से कहां पर गया, एफईएस के पास। एफईएस ने जो है यहां पर इलेक्ट्रॉन दे दिया है यूबिक्विनॉन को, यूबिक्विनॉन जो कन्वर्ट हो गया यूबिक्विनॉल में। अब यूबिक्विनॉल ने क्या कर दिया बेटा, यहां पर साइटोक्रोम बी, उसके बाद साइटो, अ, एफईएस के पास दे दिया, ये कॉम्प्लेक्स थ्री चल रहा है। साइटोक्रोम, अ, बी ने जो है अपना इलेक्ट्रॉन दे दिया एफईएस के पास। एफईएस ने क्या कर दिया, अपना इलेक्ट्रॉन दे दिया साइटोक्रोम सी वन के पास। अब सी वन ने क्या कर दिया, अपना जो है इलेक्ट्रॉन दे दिया साइटोक्रोम सी के पास, ठीक है। अब ये साइटोक्रोम सी देखो यहां से यहां तक मूवमेंट कर रहा है, यानी क्या होगा, मोबाइल इलेक्ट्रॉन कैरियर हो जाएगा, ठीक है। अब इसने जो है इलेक्ट्रॉन अपना लेके आया किसके पास, अपने कॉम्प्लेक्स फोर के पास। अब कॉम्प्लेक्स फोर के पास क्या होता है, यहां पर कॉपर सेंटर ए होता है, ये अपना इलेक्ट्रॉन देता है साइटोक्रोम ए को, और ये साइटोक्रोम ए दे देता है साइटोक्रोम ए थ्री को, और साइटोक्रोम ए थ्री जो है अपना इलेक्ट्रॉन देता है कॉपर सेंटर बी को। अब यहां से क्या हो रहा है, कॉपर सेंटर बी जो है अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है किसको, बाहर फेंक देता है, तो इसको एक्सेप्ट कौन कर देता है, हमारा कौन, व्हाट, uh, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, और it get convert into the H two O, it get convert into the H two O. Okay, अब यहां पर जो हाइड्रोजन के आयन बन रहे हैं, देखो ये हाइड्रोजन आयन जो यहां पर बन रहे हैं, अब ये जो हाइड्रोजन के आयन जो यहां पर बन रहे हैं, आपको क्या समझ में आता है, हाइड्रोजन के आयंस यहां पर माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में डाला जाता है with the help of F zero F one particle which is the complex four, right. अब ये कॉम्प्लेक्स फोर के अंदर से जब ये हमारा हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल जाता है, ये एफ वन पार्टिकल यानी कि हेड जो है वो टर्न हो जाता है, और इसके वजह से एडीपी से क्या बन जाए, हमारा एटीपी यहां पर बन जाता है। और इसी तरह से जो है हमने यहां पर क्या कर लिया, देखो ये कॉम्प्लेक्स फाइव, कॉम्प्लेक्स फाइव क्या, F zero F one particle, ठीक है, F zero F one particle, ठीक है। तो ये कॉम्प्लेक्स फोर है जिसको हम cytochrome oxidase, cytochrome C oxidase कहा जाता है, ठीक है। क्योंकि ऑक्सीडेज क्यों, क्योंकि यहां से मैं इलेक्ट्रॉन ले रहा हूं तो इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, इसलिए इस प्रो, इस कॉम्प्लेक्स को मैं कहता हूं cytochrome oxidase, cytochrome C oxidase कहता हूं, ठीक है, कॉम्प्लेक्स। ओके, चलो समझ में आ गया। तो ये है हमारे पास क्या बेटा, यहां पर ये है हमारे पास electron transport chain reaction हमने यहां पर पढ़ ली है। तो चलिए अब जो है आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर कितने टोटल एटीपी तैयार हो रहे हैं वो थोड़े से जान लेते हैं, ठीक है।
तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि glycolysis की, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे glycolysis, glycolysis, ठीक है। Glycolysis की जब मैं बात करता हूं तो मुझे बताओ glycolysis के अंदर यहां पर मुझे बताओ, यहां पर अब देखो आप अगर बात करोगे तो यहां पर क्या होता है बेटा कि जब एक NADH2 का मॉलिक्यूल एक जाता है, ठीक है, जब एक NADH2 का मॉलिक्यूल जाता है तो वहां से तीन एटीपी के मॉलिक्यूल बनते हैं, ये एक्चुअली मैंने बताया नहीं, ठीक है। और एक FADH2 का मॉलिक्यूल जब यहां पर जाता है तब वहां से कितना बनता है बेटा, दो एटीपी के मॉलिक्यूल यहां पर बन जाते हैं, ठीक है। ये जाता है मतलब क्या, ये जो हाइड्रोजन जा रहे हैं ये हाइड्रोजन ही पूरा गेम यहां पर निपटा देते हैं, ठीक है। ओके चलो अब आप अब ध्यान देखोगे तो क्या समझ में आता है कि glycolysis के अंदर, glycolysis के अंदर आपको एक चीज दिखेगी, वो क्या हो जाएगी, चलो glycolysis के अंदर हम समझ लेते हैं कि हाँ substrate level, substrate, substrate level, substrate level पे कहां पर बनी थी, ठीक है। हमारे पास NADH2 होता है, एक मिनट, सबस्ट्रेट लेवल हमारे पास क्या है बेटा, NADH2 है, हमारे पास क्या है, FADH2 है, FADH2 है। ओके, यहां तक बात क्लियर है। तो glycolysis की जब मैं बात करता हूं तो सबस्ट्रेट लेवल पर कितने एटीपी बनते हैं बेटा, सबस्ट्रेट लेवल पे दो एटीपी बनते हैं, सही बात है। ओके, सबस्ट्रेट लेवल पे कितने बनते हैं यहां पर, चलो दो एटीपी बनते हैं। ओके, हमारे NADH2 से NADH2 मुझे बताओ कितने मॉलिक्यूल बनते हैं glycolysis के अंदर, NADH2 के दो मॉलिक्यूल बनते हैं। सो ऑल टोटल अगर दो मॉलिक्यूल बन रहे हैं, एक NADH2 से अगर तीन एटीपी के मॉलिक्यूल बन रहे हैं तो दो NADH2 के मॉलिक्यूल से कितने बनेंगे, छह एटीपी के मॉलिक्यूल बनेंगे, सही बात है, छह एटीपी के मॉलिक्यूल। और FADH2 को बनता है क्या, FADH2 होता ही नहीं है। ओके, ये हो गया glycolysis. अब सेकंड क्या है बेटा, सेकंड क्या है हमारे पास, वो है kreb cycle. चलो इसके बाद सेकंड क्या है हमारे पास, link रिएक्शन है, link रिएक्शन, सही बात है, link रिएक्शन। ओके, आता link रिएक्शन मध्ये माहिती आहे की आपल्याला सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरायलेशन होत नाही, तिथे कुठल्याच प्रकारचे एटीपी बनत नाही। So ultimately it is dash. Okay, NADH2 किती बनतात, NADH2 चे दोन मॉलिक्यूल बनतात। सो ओव्हरऑल, ओव्हरऑल माझ्यापाशी किती बनतील याच्यामध्ये, सहा एटीपी चे मॉलिक्यूल बनतील, राईट। किती बनले, सहा एटीपी चे मॉलिक्यूल. एफएडीचा काहीतरी बनताय का, बिलकुल पण नाही. त्यानंतर थर्ड स्टेप कुठली असते, थर्ड म्हणजे ते आपली kreb cycle. कुठली असते, kreb cycle, राईट. आता kreb cycle मध्ये जर तुम्ही जर बघायला गेला तर तुम्हाला काय समजतंय की सबस्ट्रेट लेवल, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरायलेशन मध्ये, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरायलेशन मध्ये मला काय बघायला भेटते की जे दोन जीटीपी चे मॉलिक्यूल तयार झाले, किती, दोन, एका सर्कलमध्ये एक जीटीपी, दुसऱ्या सायकलमध्ये दोन जीटीपी. सो ओव्हरऑल दोन जीटीपी तयार होतात, दोन GTP which is equivalent to ATP, ठीक आहे, दोन जीटीपी. ओके, NADH2 किती तयार झाले होते, एका सायकलमध्ये तीन आपले NADH2 तयार झाले होते, एका सायकलमध्ये तीन NADH2 तयार झाले होते, तर दोन सायकलमध्ये किती होतील, सहा NADH2 चे मॉलिक्यूल.
एका एनएडीएच टूच्या मॉलिक्यूल पासून तीन एटीपी बनतात, तर सहा एनएडीएच टूच्या मॉलिक्यूल पासून बनतील साइन त्रिक अठरा, बरोबर है। सो 18 एटीपी मॉलिक्यूल यहां पर बन गए। और एफएडीएच टू कितना तैयार हुआ था? एक साइकिल में एक एफएडीएच टू, तो दो साइकिल में कितने हो गए? दो एफएडीएच टू। एक एफएडीएच टू से दो एटीपी बनते हैं, तो दो एफएडीएच टू से कितने बनेंगे यहां पर? चार यहां पर बन जाएंगे, ठीक है, यहां पर बन जाएंगे। और kreb cycle के अंदर, kreb cycle के अंदर, हाँ ये तो हो गया, यही सारी चीजें वहां पर होती है। तो आप सब लोग ध्यान देना, आपको क्या समझ में आ रहा है, कितने यहां पर बन रहे हैं, ठीक है। आप अगर ध्यान दोगे तो कितने यहां पर अगर बन रहे, तो आप अगर देखोगे दो और दो कितने हो गए यहां पर अठारह, और ये बीस, बीस हो गए, ये कितने हो गए तीस हो गए, बराबर है। ये देखो ये दो और अठारह कितने हो गए यहां पर टोटल, आप अगर देखो टोटल, चलो यहां पर देखो ये कितने हो गए, चार तैयार हो गए। यहां पर देखोगे तो आप अठारह, चौबीस, चौबीस और ये कितने हो गए, हाँ चौबीस और ये तीस हो गए, ठीक है। और वहीं पर आप अगर देखोगे तो ये चार हो गए। तो आप अगर देखोगे तो टोटल, टोटल कितने आ रहे हैं मेरे पास, टोटल, टोटल एटीपी कितना तैयार हो रहा है, टोटल एटीपी कितना तैयार हुआ है मेरे पास, आप अगर देखोगे तो मेरे पास 38 एटीपी तैयार हुआ है। 38 एटीपी, नेट एटीपी मेरे पास कितना मिलेगा, 38 एटीपी मिले थे। एक्चुअली यहां पर आप अगर 40 एटीपी बनते हैं, लेकिन यहां से glycolysis में दो यूज भी तो हो रहे, इसलिए मैंने बस दो ही लिखा, इसलिए मैंने क्या लिखा, बस दो ही लिखा, चार नहीं लिखा, बस दो ही लिखा। तो ये देखो आप अगर देखोगे तो ये 20 और ये 30 और ये, अ, 38, समझ में आ गया। तो ऑल टोटल कितना है मेरे पास, 38 एटीपी मॉलिक्यूल यहां पर बन गए हैं, ठीक है। और ये रहा ही हमारी एक बार प्रोसेस। देखो ग्लूकोज का कन्वर्जन हो रहा है, ग्लूकोज का कन्वर्जन हो रहा है किसके अंदर, हमारे पायरुविक एसिड के अंदर, by the process of glycolysis. अब पायरुविक एसिड सीधा यहां पर जा सकता है, कहां पर जाएगा, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में, जहां पर उसका कन्वर्जन किया जाएगा एसिटिल कोएंजाइम में। वैसे ही अमाइनो एसिड का भी कन्वर्जन किया जाता है पायरुविक एसिड में और उसका भी कन्वर्जन होगा एसिटिल कोएंजाइम में। लेकिन फैटी एसिड जो होते हैं, फैटी एसिड डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाते हैं एसिटिल कोएंजाइम ए में, फैटी एसिड डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाते हैं एसिटिल कोएंजाइम ए में। ओके, अब एसिटिल कोएंजाइम में गया हमारा मैट्रिक्स के अंदर, जो kreb cycle है उसके अंदर रन हुआ, वहां पर गया तो वहां से क्या निकला, CO2 के हमारे पास चार मॉलिक्यूल निकले, FADH2 के हमारे पास यहां पर दो मॉलिक्यूल निकले, दो साइकिल रन हुए, चलो एक साइकिल रन हुआ तो दो CO2 के मॉलिक्यूल, एक FADH2 का मॉलिक्यूल और तीन NADH2 के मॉलिक्यूल निकले। अब यहां से जो हाइड्रोजन जा रहे हैं, देखो ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट, यहां जो हाइड्रोजन जा रहे हैं वो कहां पर है, ये आउटर मेम्ब्रेन, ये inner membrane, inter membranous space के अंदर जा रहे हैं। अब यहां से इलेक्ट्रॉन कैरी हो रहा है और अल्टीमेटली जो हमारा कॉम्प्लेक्स फोर है वो अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है हमारे किसको, ऑक्सीजन को दे देता है, और इसके वजह से हमारा H2O तैयार हो जाता है। अब ये जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन मूव कर रहा है किसके अंदर, F zero F one particle के अंदर, और यहां पर एडीपी के साथ एटीपी यहां पर बन गया है।
समझ में आ रहा है? तो ये ओवरऑल प्रोसेस है किसकी, हमारी एटीपी सिंथेसिस की। अब सिग्निफिकेंस क्या है ईटीसी का, electron transport chain reaction का सिग्निफिकेंस क्या है? The electron transport system or a terminal oxidation generate major amount of energy in the form of ATP molecule. 34 ATP molecules out of total 38 ATP molecules are produced through the ETC. समझ में आ रहा है? तो ये जो आप यहां पर आप देख रहे हो ना कि ये जो NADH2 आ रहे हैं, देखो सबस्ट्रेट लेवल अगर मैं छोड़ दूं, सबस्ट्रेट लेवल अगर मैं एटीपी सिंथेसिस छोड़ दूं तो बाकी के सारे के सारे कहां पर बने, ईटीसी में तो बने, है ना। आप अगर सबस्ट्रेट लेवल छोड़ दो तो ये वाले जो आप दिख रहे हो, ये वाले जो, ये सारे के सारे, ये वाले जो ये जो एटीपी दिख रहे हो, ये कहां पर बने, ईटीसी रिएक्शन में तो बने भाई, ईटीसी रिएक्शन में तो बने। और ये जो थे हमारे सबस्ट्रेट लेवल पे बने। तो 30 में से अगर मैं 4 निकाल दूंगा तो मेरे पास 34 एटीपी मॉलिक्यूल कहां पर बनते हैं, हमारे ईटीसी के अंदर बनते हैं। समझ में आ रहा है? तो ये ईटीसी का एक फायदा है। Okay, second one, it integrates, it regenerates oxida-, oxidized coenzyme such as NAD plus and FAD plus, है ना। जो NAD plus और FAD plus अगले रिएक्शन के लिए चाहिए, अगले ग्लूकोज के मॉलिक्यूल के लिए चाहिए, तो वो भी कहां पे बन रहे, NADH और यहां पर ही बन रहे हमारे ईटीसी रिएक्शन में। From there reduce form NADH H plus और FADH2 plus for recycling. It also produce water molecule. हमने देखा था मेटाबॉलिक वाटर कहां पर तैयार हो रहा है, यहां पर हमने देखा था कि यहां पर जो है मेटाबॉलिक वाटर फिर से यहां पर तैयार हो रहा है, सही बात है। ओके, उसी के साथ it release energy in the step wise manner to prevent the damage of the cell, है ना। तो हर एक स्टेप वाइज मैनर में क्या हो रहा है, यहां पर मतलब क्या हो रहा है, एनर्जी रिलीज होती जा रही है, सही बात है। ओके, चलो आता त्याच्यानंतर आपला शेवटचा टॉपिक राहिलाय, शेवटचा टॉपिक राहिलाय तो म्हणजे कुठला, आपला respiratory quotient. Respiratory quotient RQ म्हणतो आपण, ठीक आहे, आरक्यू म्हणतो। आता respiratory quotient मध्ये जर तुम्ही बघायला गेला तुम्हाला काय दिसतंय, हा एक रेशो आहे। रेशो कशाचा आहे लक्ष द्या, ratio of the volume of CO2 release to the volume of oxygen consume, मतलब क्या, CO2 release, CO2 release है ना, CO2 release to O2 consumption, consume, ठीक है, O2 consume, यानी कि मैं कितना CO2 यहां पर फेंक रहा हूं बाहर और कितना ऑक्सीजन ले रहा हूं, तो कितने ऑक्सीजन के लेने के बाद मुझे यहां पर CO2, तो सब लोग सब ध्यान देना। देखो for carbohydrate RQ is 1, RQ is 1 मतलब क्या, जितना मैं CO2 लूंगा उतना ही मैं CO2 यहां, सॉरी, जितना मैं ऑक्सीजन लूंगा उतना ही मैं CO2 छोड़ूंगा, सही बात है। तो ऑक्सीजन अगर समझ लो कार्बन डाइऑक्साइड अगर 1 मॉलिक्यूल लिया है तो ऑक्सीजन भी अगर 1 मॉलिक्यूल लिया है तो अल्टीमेटली ये क्या आ जाएगा, आरक्यू क्या आ जाएगा 1, because volume of CO2 release is equal to the volume of, uh, O2 consume, ठीक है। तो जितना मैंने CO2 release किया है उतना ही मैंने CO2 यहां पर कंज्यूम किया है, ठीक है। ओके चलो, फॉर द फैट और प्रोटीन RQ is less than 1। Less than 1 कब होगा बेटा, कि अगर मेरा CO2 मैं कम रिलीज करता हूं, CO2 अगर मैं कम रिलीज करूंगा, ठीक है, तो यहां पर देख लेना RQ is less than 1 as a volume of CO2 release is always less than the oxygen consume. समझ में आ रहा है? तो मैं क्या कर रहा हूं, <clears throat> CO2 का जो अमाउंट रिलीज हो रहा है, अमाउंट जो रिलीज हो रहा है वो कम है किसके कंपैरिजन में, हमारे यहां पर, अ, ऑक्सीजन के कंपैरिजन में। यहां तक बात समझ में आ गई, यहां तक बात समझ में आ गई। चलो आगे बढ़े, ठीक है। तो आप अगर देखोगे तो आपको क्या समझ में आता है कि प्रोटीन के लिए जो है आरक्यू कितना होता है, वो 0.7 होता है, वेयर एज फैट के लिए कितना होता है, 0.9 मुझे यहां पर देखने को मिलता है। समझ में आ रहा है आरक्यू। और वहीं पर anaerobic respiration में आप अगर देखते हो तो ऑक्सीजन का कंजम्पशन ही नहीं करते, पूरा का पूरा CO2 होता है। तो जिस किसी चीज को हम समझ लो यहां पर, अ, कार्बन डाइऑक्साइड का मैं 1 मॉलिक्यूल यहां पर कंज्यूम कर रहा हूं, लेकिन ऑक्सीजन जो होता है यहां पर, सॉरी ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल मैं जीरो कंजम्पशन कर रहा हूं और कार्बन डाइऑक्साइड 1 मॉलिक्यूल रिलीज कर रहा हूं, तो जिस किसी चीज को हम जीरो से ये कर देते तो वो क्या हो जाता है, यहां पर हमेशा यहां पर इनफाइनाइट हो जाता है। सही बात है, वो क्या हो जाता है, हमेशा यहां पर इनफाइनाइट होता है। RQ is always infinite because CO2 is evolve without taking oxygen. तो ऑक्सीजन मैंने बिल्कुल भी नहीं लिया, लेकिन CO2 मैंने बहुत ज्यादा छोड़ दिया, तो अल्टीमेटली मेरे पास क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट यहां पर आरक्यू हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलो अब लास्ट है यहां पर सिग्निफिकेंस ऑफ RESPIRATION. RESPIRATION के फायदे क्या है भैया, क्या सिग्निफिकेंस है? देखो, respiration provide energy for synthesis of biomolecules. तो आप यहां पर देख रहे होगे कि बहुत सारे बायोमोलिक्यूल जब बनते हैं, ठीक है ना, इधर उधर वो मतलब, अ, मॉलिक्यूल क्या कर देते, अपना, अ, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जोड़ देना, या फिर कोई भी मॉलिक्यूल यहां पर बना दिया, जैसे कि सुक्रोज बनना, सुक्रोज कैसे बनता है, यहां पर ग्लूकोज और फ्रुक्टोज से जो है यहां पर सुक्रोज बन जाता है, ठीक है। तो वो मॉलिक्यूल जब जोड़ रहा है वहां पर भी एनर्जी, वहां पर सारी चीजें बन रही है, तो वहां के लिए चाहिए। Okay, it also a source of energy for cell division, growth, replacement of the cell, replacement of the worn out part, movement, locomotion. ये तो सारी चीजें पता है। मैं जब बोल रहा हूं इसके लिए भी क्या लग रही है, मुझे एनर्जी लग रही है। Various intermediates of the Krebs cycles are used as a building block for the synthesis of other complex compound. So ये मेरा चीज यहां पर बताना रहेगी थी। देखो जैसे कि यहां पर आपने देखा था कि एसिटिल कोएंजाइम ए जो बनता है, एसिटिल कोएंजाइम से ए से जो है मैं फैटी एसिड भी बना सकता हूं। अल्फा कीटोग्लूटारेट जो बनता है उससे ग्लूटामिक एसिड मैं बना सकता हूं, वहीं पर ऑक्सालो एसिटेट से मैं एस्पार्टिक एसिड भी बना सकता हूं। तो जो kreb cycle के जो इंटरमीडिएट जो बन रहे हैं उन इंटरमीडिएट का यूज कर कर जो है मैं यहां पर अलग-अलग मैं क्या कर सकता हूं, अलग-अलग कंपाउंड भी बना सकता हूं। समझ में आ गया? Okay. Coupled, coupled with a photosynthesis, it helps to maintain a balance between a CO2 and O2 in the atmosphere. As we know that कि photosynthesis से ऑक्सीजन बनता है, राइट? photosynthesis से ऑक्सीजन बनता है और वो ऑक्सीजन हम कंज्यूम करते हैं, तो हम CO2 release करते हैं और CO2 क्या कर देता है, photosynthesis के लिए एब्जॉर्ब किया जाता है। तो ये CO2 O2 का जो है रिस-, अ, मतलब जो बैलेंस है एटमॉस्फेयर में वो कौन मेंटेन करता है, photosynthesis और RESPIRATION, ये दो प्रोसेस जो मेंटेन करते हैं। Okay, Anaerobic respiration called as a fermentation is used in the various industries such as the dairies, ठीक है ना, डेयरीज में चीज वीज बनाना, ये वो बनाना, बेकरीज, बेकरीज में पता है ब्रेड वेड बनाना, डिस्टिलरीज, ठीक है, और वहीं पर डिस्टिलरीज के अंदर हम अल्कोहल वल्कोहल बना देते हैं, क्या, leather industries, paper industries etcetera. It is use in the commercial production of the alcohol, organic acid, vitamins और एंटीबायोटिक्स। ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीजें मिलती है किससे, हमारे Respiration से। तो respiration is one of the most important life process in our organism, ठीक है, समझ में आ गया। सो इस तरह से हमने ये पूरा का पूरा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का, जिसके अंदर बच्चे कंफ्यूज होते हैं, वो सारी की सारी चीजें बहुत अच्छे से शॉर्ट में लेकिन बहुत अच्छे से यहां पर समझ लिए। I hope कि आप सभी के कॉन्सेप्ट यहां पर क्लियर हो चुके हैं। अगर फिर भी कोई डाउट है तो डाउट सेक्शन में या फिर कमेंट सेक्शन में पूछ दीजिए, मैं आपको आंसर दे दूंगा। तब तक के लिए नमस्कार मंडळी, धन्यवाद। आणि याच्यासोबतच मी, अ, सांगू इच्छितो की आपला botany चा सिलेबस दी एंड झालेला आहे फॉर इलेव्हन्थ क्लास, राईट। ओके, चलो बाय बाय।